कि अब हुआ ने हुआ आगा है अगा है झाना यह दोस्तों स्वागत है आप सभी ता एक बड़े मुकाबले में आप सभी के स्वागत करते हैं निए फिर्ट कब्रे दूम करते हैं लिएक कृन्ट करते हैं जरा रहा है इस मेदान परごहुआ आप्स भी यह संत्रिकिति आप डिस टब्री जैंड़ होका सूछेर्ट न॓र्त शांड की तिम फेलगोगना विए aula दो मकाबला खिलने आई है और स्रंक्ला की बहतरीन मकाबला पहला वंडे मैच जो की शुरू होने जा रहा है लगवग देखा जाए है यहाँ पर छेतर परसे हमेड़ी है बारिस की कोई समाव नदे नहीं आ रही है और बारिस यहाँ पर दुस्तों नहीं वाले नहीं है वही दोसो पचीस पे साथ मतलब की पिछले ICC Women World Cup में वेस्ट इनिस की टीम है वह कही न कहीं मैच जीती थी तो ऐसा नहीं है कि वेस्ट इनिस की टीम मैच जीत नहीं पाएगी वेस्ट इनिस की टीम इसमेच को जी सकती है और मुकाबला एक अच्छा हो सकता है इसमें कोई दौर रन बनाये हैं नबेर के करीब रन बनाये है पिछले दो रिंक्स में न्यू जिलिन्ड खिलाब ओडियाई मुकाबले में इन्होंने जो है एक मैच मेच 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 रन बनाये थे तो कहीं ने कि इनका फॉर्म बहुत ही सांदार नजरा रहा है मैई पर हम बात करेंगे एक रिसेटलिक फॉर्म में तयापर केमपेल की जो की सांदर खिला ली है वेस्टलिस की और उनकी तरफ से देखा जाए तो इनसे भी उम्मीद होंगी कि आज वो किस तरीक और अच्छी फॉर्म से ये गुजरती हुई नजरा रही है आज के मकाबले के अंदर अच्छा खासा प्रदसन निटाली कर सकती हैं पिछले अगर हम इनके तीन मकाबलों को उठा कर देखें तो पिछले तीन मकाबलों में लगबग 200 से उपर रन बना हैं लगबग देखा घाजा आए तो जो साओत अफुरीका और अस्टिरिया के बीच में जो मकाबले खेले गए थे बहां पर साओत अपरिका के सामने दोरों मकाबलों में दोनों उड़ओएमें एन्होंने एक 25 रनों की पारी खेल ली थी और 133 रनों की पारी खेल के दिखाई थी निटाली ने तो ये एक कही नगे बहुत इसांदर मुकाबला में देखने को मिलेगा चले टॉस की जानकरी हम आपको दे देते हैं कि टॉस जो है वो हो चुका है और टॉस की जानकरी हम आपको देने जा रहे हैं की TOS की information क्या मिली है इसकी जानकरी मापको दे देते हैं, सबसे पहले हम आपको बता रहे हैं, इस TOS के बारे में कि TOS जो है किस team के पैड़े में जा रहा है इतियौ तो किस पड़ा लिया गया है, इसकी मापको जानकरी देने वाले हैं और चलिए सीधे हम आपको जान कर देते हैं इस मुकाबले के अंदर टॉस के बारे में जान कर ही हम आपको दोस्तों देने जा रहे हैं तो बहुत बहुत स्वागत आप साविका लगाता है मरसा जुले रहने के लिए बेस्टनीज और बंगलादेस के बीच में बेस्टनीज बरसेज इंगलेंड बूवन के बीच में मुकाबला है और भलाज दोस्तों आपको कद्ग टॉस की इनफर्मिसन हम आपको बहुत जल्de ने बाले हैं क्योंकि ट्ऊस की झानकर हम आपको बहुत जल्de बताने बाले हैं दोसरो यह जो मकाबले हैं अगर हम मुकाबला की बात का है, तो पहला मुकाबला आज red का मियागा सारी 15, वजवे मुकाबला सो होगा, इसा समाइנे का मैच 9.36, ice. सी दिस समब साड़े ग्यरा वजे उसके बार टी टूंटी सेंखलाओ का टी टूंटी मुकाबला भी जो है तीन टी टूंटी मुकाबले भी खेले जाएंगे खासतर से तो यह कहिने के एक रोमांचक मुकाबले में दोस्तों देखने को मिलते हुए और नजर आने वाले हैं और कोन सी टीम ने जीता है चलिए टूस की जानकरी सीधी हम आपको लेकर जा रहे हैं बहुत बस्वागत भाई आपका हमारे साथ मैजिकल इजलाइब जोड़ चुके हैं स्वागत मैजिकल भाई आपका जोड़े रहने के लिए और हम आपको पूरे मैच्च की कवरेज लेकर फिलहाल समय तो बहुत जाना हो गया है लेकिन फिरिवियम आपके साथ लगातार जुड़े हुए हैं और सीधे जलिए बेस्टनीज ने टॉस जीत लिया है बड़ी खावर आ रही है टॉस बेस्टनीज ने जीता है और पहले गेंद वाजी करने का फैसला वेस्टनीज की ट इस टीम हमारी और आंगे बढ़ेगी तो आप लोग उससे ने बदन के आप लोग लगातार मसले जोड़े रहें और इस मुकाबले के अंदर आपको पूरे मैच का कवरेज सुनाने जा रहे हैं तो बेस्टनीज की टीम फिलहाल वान दा टॉस एंड आप टू बॉल फरस्ट टूरे डाफिनिज फरस्ट ओरियाई मैच थी ओरियाई मैचिस का यह सुरंखला का यह फैला मैच है और इस पहले मकाबले में टो जीता है बेस्टनीज ने पहले गिंद बाजी करने का फैसला लिया है तो क्या आपको लगता है दोस्तों कि बेस्टनीज की टीम बाफसी कर पाईगी इस मकाबले में क्या जीत कर पाईगी क्या वेस्टनीज की टीम के इस मकाबले में जीत मिलेगी इसकी ऊपर भी हम आपको बात करेंगे और देखने वाली बात होगी कि क्या जीत मिल पाईगी यार इसमें भी हम आपको लगातर बात करने वाले हैं सबसे पहले हम आ England का पलडा भारी रहा है जी हाँ Head to head की अगर हम बात करें तो Head to head में England की टीम ने जो है पलडावन का भारी है जिस तरीके से साथ मुकाबले England में जीते हैं और तीन मुकाबले Bae Structures की टीम ने जीते हैं तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि Head to head में बेस्टिनिस की जो टीम है वो पिछल रही है इस मकाबले के अंदर लेकिन उसके साथ साथ हम बात करेंगे तो फिलहाल पिछले मकाबले की हम बात करेंगे तो पिछला जो मकाबला खेला गया था इनका साथ माँ ODI ICC बूमेंस का 2022 का उसमें बेस्टिनिस की टीम जीती थी जी ह और इंग्लिन्ड की टीम को वो मुकाबला हारना पड़ा था कितने रवंवसे ओड़ा थी इंग्लिनलंड की टीम इंग्लिन्ड की टीम उसमयच अज्ण को लगबग देखा जाये तो यहां पर 7 आठ रॉन्ड दीम हारी थी ये दिखनी वाली बात होएगी कि मौसम है कि किस त्रीचे से आप टापमान जिरा रहा है आतर पर सेंट चांस जो है Alan lemoshly क्लाउड़ी है और बारस के चांस जाना लगा नज़रा रहे हैं चौरासी परसेंट दोस्तों बारस के चांस नज़रा रहे हैं इससे आप अंदादे लगा सकते हैं भाई टॉस हो गया है ग्रीस कुमार हमारे सब जोड़ चुके हैं स्वागत है भाई ग्रीस भाई आपका किमा चांगा यार बंगले इसके नाम आगा तोर जीता है जी तोर दिर जी ताने का फैसला लिए में पहला उप देबशि़ ने बुमैंड में पेचल' जाना है जो कि सर्वी बिन रिचेश्ट स्टेडियम बेस्टनीज में मैं आज किला जाएगा उंटी गामें और टोज इतने के बाद पहले गिंदबादी करने का फैसला आज बेस्टनीज ने लिया है निच्छी तुरूप से अच्छा मुकाबला हमें दोस्तों देखने को मिल जो इंगलینड की टीम वो 240 औ 250 रन बना सकती है कि एंगलینड की टीम एक अच्छी टीम है और एक बड़ी तीम दोस्तों आज ने दिखने को मिलता हुआ नजर आने वाला है सबी इकसाद वीडियो को लाइक करिए जो टीम पहले बल्ले बाजी करती है उसके जीतने की चांसेश कम होते है और इंग्लेंड की टीम बल्ले बाजी कर रही है तो क्या आज इंग्लेंड की टीम हार्ज आईगी ये दिखने वाली बादी पहले बादी करने वाले टीम इस मैज़दान पे 29% ही मकाबला जीती है मतलब कि 10 मैचों में से 3 मकाबले ही जीती है और जो टीम चीज़ करती है वो 70-70% यहां 70% मकाबले जीती है तो आज वेस्ट इंडिस कर लग हो सकता है कि वेस्ट इंडीज की टीम इस मैच वे इस रंखला में अपना कबजा कर सकती है लेकिन कबजा करने के लिए पहला मुकाबला है अगर आज कबजा करती है तो आने वाले मैचेस में कबजा कर सकती है तो वेस्ट इंडीज की टीम जी सकती है ऐसी बात नहीं है कि वेस्टिणिस蓉 की टीम हार जाएगी नहीं पुछला मुकावला खेला गया था इन दोरों की टीमों के वीच में जहां पर वेस्टिणिस ने वो आठ से सान्टे से वहान ताuw वन्डे मैच से जहां सात रॉन तो से मुकावला जी ता वन डे मैच मुकाबले में बेस्टनीज औफ टू बुमेन औफ टू बॉल फरस्ट और डेफिनिटली हम पिलिंग 11 इवे आपको लेकर आ रहे हैं पिलिंग 11 में कौन-कौन से खिला लिए उको मुका मिला है इसकी जानकरी हम आपको देने वारे हैं चलिए पिलिंग 11 बता देते हैं इक बा बहुत अची वन लिवाजी करती है और उसके सताथ तमी बिमांट खिलजारही है सूफिया डंकली क्यल रही है निटाली साइवर है है एदर नाइट खिल रही है कपटान एदर नाइट से उमीदें इंगलेंड को बहुत अच्छी हो सकती हैयं डैनियल्स नुकॉल खिल रह आपको बता रहे हैं वेस्टिनिस की प्लेंग 11 तो वेस्टिनिस की प्लेंग 11 की हम बात करें तो वेस्टिनिस की प्लेंग 11 हेली क्रिश्टन खेल रही है जो कि टीम की कफ्तान है हेली क्रिश्टन के मैथ्यूस कफ्तान आलिया एली ने आज के मकाबले में खेल रही है सिमानी, केमपिली आज की मैच में खिल रही है, अभी फ्लेचर आज की मैच में खिल रही है चेरी, अन्ना, फर्रसिर खिल रही है, उसके साथ साथ देखा जाए तो आज के मकाबले में हिन्री को मुका मिला है चेनियाता असेनेटा ग्रिमोंट आज खिल रही है कीसिया कनाइट आज के मकाबले में बिक्ट की पर होंगी उसी के साथ देखा जाता है तो चेडियन नेसन आज की मैच में खिल रही है सखीरा सलमान बाइस के अप्टन खिल रही है उसी के साथ देखा जाता है रसाड़ा विलियम्स भी आज के मकाबले में दोस्तों खेलते हूई नजर आने वाली है तो हमने आपको प्लेंग लिए बनी बता दी है और ये भी हम आपको बता देते हैं कि मकाबला दोस्तों बहुत जल्ली शुरू होने वाला है साड़े ग्यारा बज़े ये मकाबला शुर मकाबले के अंदर चलिए हम आपको हैट टू हैट की बारे में जानकर ही दे रहे थे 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 हैं कि हैट टू हैट में कौन से खिलाड़ी आज बड़िया काम करते हुए नजर आ सकते हैं और हैट टू हैट में किस तरी किस जो प्रदसन है वो हमें देखने को मिलता हुआ नजर आने बला है तो देखने बाली बात हो सकती है कि हेड टो एड की अगर हम बात करें तो फिलहाल देखा जाए पिछले कुछ पांच से दस मकाबले की बात कर लेते हैं पिछले दस मकाबलों में देखा जाए तो बेस्टिनिस के जो टीम है वो तीन मकाबले ही जीट पाई है जी हां, सही सुना आपने दूस्टों पछले अगर हम दस मकाबलो को उठा कर देखें तो इंगलेंड बूमेन की टीम का पलडा भारी है मैसिनीज की बूमेन की टीम 64- पूमेन की टीम ने साथ मुवारी हा रहे हैं लेकिन उसके बाद हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा इस मकाबले के अंदर की वेस्ट इनीज़ वुमेंस की जो टीम है जो पिछला मकाबला था वो जीत कर आई थी जी हाँ आपने सभी सुना है पिछला जो मकाबला था उन्होंने इंगलेंड को हराया था वर्ल्ड कप में तो आट रनों से करी पर वो मुकाबला जीता था वेस्ट इनीस की टीम ने तो ये साथ देह रहा ही है कुछ भी हो सकता है तो उस्तो मकाबले में और कुछ भी यहां पर हो सकता है आज कि इस मकाबले के अंदर कोई भी टीम इस मैच को जी सकते है बैदर कंडिशन की थोड़ी जानकारी देते हैं जो दोस्त हमरसा देरी से जुड़े हैं हम आपको सबी को बता दें कि आज बैदर कंडिशन किस वरकार से हो सकता है और बैदर कंडिशन में कौन कौन से खिलाड़ी आज क्या होने वाला है किस तरीके से प्रदसन होने वाला है सबसे पहले हम आपको बता दें आपर बैदर की इंफरमेशन बता देते हैं तो सर बीबिन रिचर्ड से स्टीडियम में मुकाबला खिला जा रहा है एंटुगा बेस्टिडीज में चापर लगवग गर्मी का मौसम है जानातर खराब मौसम नहीं है पचीस डिगरी सिंटिगरी टापमन है समयदान पे उसके साथ 78% हुमिलिटी नजर आ रही है और 84% चांस है भई या बारिस के तो बारिस तो आ सकती इसमें कोई दोरा नहीं बारिस के चांस तो बहुत नजर आ रहे हैं तो दोस्तों मैं आपको बारिस के चांस बहुत जाना नजर आ रहे हैं इस मुकाबले के अंदर देखने बाली बात होगी क्यार जो बारिस के चांस हैं वो यहां पर कितने होगे और क्या बारिस के चांस जो हैं वो दिक्कित कर सकते हैं टीम्स के लिए ये देखने वाली बात होगी और उमीद करते हैं कि आर मकाबला एक अच्छा मकाबला में देखने को मिलता हुआ और नजर आए इन दोनों टीमों के बीच में फिलहाल अभी तक देखा जाए तो अच्छा मैस हमें देखने को मिलता हुआ नेजर आने वाला है अगर हम बात करेंगे पिछले साथ मुकाबले देखे इस मेदान पे अभी तक देखा जाए तो पिछले साथ मुकाबले जो खेले गए हैं उन साथ मुकाबलों मेंसे जो टीम पहले बल्ले बाजी करती है वो मुकाबले मतलब की देखा जाए जाना तर जी क्या आज वेस्टिनीस की टीम इस मैच में बाजी मार पाएगी यह एक बहुत बड़ा रोमा जक मुकाबले में देखने को मिलेगा और उम्मीद करते हैं कि आज के समयदान पे लोग लाइक करी यार हम आपको बहुत जली मैच की कॉमेंटरी सुनाने वाले हैं पूरी मैच का क Pikk के परिदेस्ट करके दिखा सकती है तो वहीपर हमने बात कर लेते हैं तो थोड़ा पिश की बारी में जान कर दे देते हैं कि पेस के लिए देखे अगर हम बात करें तो थोड़ा सा ये मैदान पर इस्पिनर को भी मताद मिलती है इस्पिनर को 44% चांस नजर आ रहे हैं आज के मुकाबले में कि 44% मैच में इस्पिनर का बूल बाला रहेगा बहीं पर 56-60% चांस तेज गयंदवादों के लिए मतलब मिली पिछ है बल्ले बाजों के लिए थोड़ा सा परिसानी कर सकती है कोई कि इस्पिनर और तेज गयंदवादों को भी समान पिछ यहां पर दोस्तो नजर आ रही है इस मदान की देखने वाली बात हो सकती कि यार ये मकाबले में किस तरीके से जो मकाबला है दोस्तों हमें बात करी है पिछ पी जाना बड़ा स्कूर आज बनेगा नहीं लग रहा है कि दोसो चाली सो दोसो पचास से जाना बड़ा स्कूर नहीं बनेगा लेकिन अगर हम वूमेंस की बात करें तो वूमेंस के लिए बड़ा है दोसो पचास सकूर भी एक बड़ा स्कूर इस मैदान दोस्तों माना जा रहा है बैदर कंडिसन आपको बता ही दी है कि बैदर कंडिसन में आज बारिस की चांस बहुत जाना है इस मैच में बारिस तो होने वाली है इस मैदान पे अब कितनी होगी उसमें भी आपको बता दें कि 84% चांस है बारिस बारिस तो यहां पर होती हुई न आच खिला जाएगा 25 लिगी सेंटिक्रित अपमान है इस मैदान का और 6% से 8% हीमिड़ी नजर आ रही है बारिस के चांस पूरी तरह से इस मैदान पे 84% चांस दोस्तों नजर आ रहे हैं मैदान पे बारिस दोस्तों या पर होती हुई नजराने वाली है बारिस के चांसेज बहुत ज़्यादा नजरा रहे हैं अगर हम एवरीज स्कूर की बात करें तो 247 का एवरीज स्कूर माना जा रहा है वेस्ट अगर इंगलेंड की टीम बल्लेबाजी करने जा रही है तो दिर में हम आपको बता दें आपको बता दें कि लगबग दस मिनट से और कम बाकी समय बचा हुआ है इस मकाबले को सुरू होने के लिए तो बेस्ट इंडिस की टीम की क्या अनुमानित रूप से यहां पर जो प्रदसन है वो किस तरीके से हो सकता है क्या अनुमान लगाया अमीद यही करते हैं कि इस मैच में एक रूमान चक्ता और एक बेहतरीन प्रदसन की अमीद हमें नजर आ सकती है जो कि बहुत अमीद हमें नजर आ सकती है इस मकाबले के अंदर तो सिधे-सिधे हम बात कर लेते हैं और हैट हो आपको बात करी दिया है चली हम आपको पिलइंग इलेबन बता देते हैं कि पिलेंग अमेंग इलेबने कौन कौंसे जो खढ़ा ली है वो आऑज खिलते हुई मंगा ओनार है अचकी अज़न के इले हैं आपर नेशन खेल रही है सिलिमॉन को आज मौका मिला है और यहां पर देखा ज़र तो बिलियम्स को भी आज मौका मिलता हुआ नाजर आया है बेस्टिनिस की टीम जो है वो एक मुकाबला ही जीत पाई है पिछले पांच मैचों मैंसे बेस्टिनिस बूमन टीम सिर्फ एक मुकाबला जीती है और अगर हम पिछले दस मुकाबलों को ठाकर देखें तो फिर बेस्टिनिस की टीम ने तीन मुकाबलों को ठाकर देखते हैं तो पिछले दस मैचों मैं बेस्टिनिस की टीम ने तीन मुका माना जाता है और क्रिक्ट में कुछ भी कहना आसान काम नहीं है तो देखने बाली बात हो सकते हैं फिरलाल चलिए हम ड्रीम 11 की थोड़ी हम आपको जानकरे दे देते हैं fantasy टिपिसकी हम आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मस्ण दे दे देते हैं कि दोस्तों प्लेइंग 11 हम आपको एक बाप फिर से बता देते हैं जो भी दोस्त हमारे साथ देरी से जोड़े हैं दोनों टीमों की प्लेइंग 11 आ चुकी है और दोनों टीमों की प्लेइंग 11 प्रकार से आई है जापर इंगलेंड की प्लेइंग 11 की बात करें तो आज के मुका मुकाबल में खीलते हुई नजर आरही है इसकी साथ मेशनी की पिलेंग एंग लेवन आ घाय विंजिन्स की याज की मैच में खील रही है चीरी एनंहा फ्रासर ड्राशसर में खील रही also चिनेले हेंडी को आज फिर से मौका मिला है उसके साथ सनेता सनेता ग्रेमन को मौका मिला है कीसा नाइट को मौका मिला है चीडन नेसन को ना मौका मिला है सकीरा सेलिमान बाक 22 के अफ्टन खिल रही है उसी के साथ रसादा बिलियम्स को आज दोस्तों मौका मिलता हुआ नजर कंपन को जरूर लखेगा जो भी दो सर्द डीम एलेवन्ट की टीम बनाते हैं उसको आप लगा सकते हैं और नाइट और निताली साइवर को आप कप्तान वड़ी कप्तन काप बना सकते हैं और दिखने कि आप किस तरीके से आज की दिन कुछ खास कर पाते हैं कि नहीं फिलाल बता दें कि अब थोड़ा बेदर कंडीसन आपने बता दी है लेकिन एकवार फिर से बेदर कंडीसन आकरी बार बता देंगे तो एक सहीर है गा क्योंकि मुकावला बबस सुरू हो नहीं जा 84% बारिस के चांस दोस्तों नजरा रहे हैं जितनी भी दोस्तों मैं आपको बता दूसा भी दोस्तों होगी कि 284% दोस्तों आज इस मैधान पर बारिस के चांस नजरा रहे हैं तो देखते हैं कि किरा कितनी बारिस होने वाली है और कितनी दे तक आपर बारिस बारिस होगी वो आने वाला समय बताएगा फिलाल मुकाबला सुरू होने जा रहा है और उमीद करते हैं कि मुकाबला एक रोमान चाक और एक जबरत समय देखने को मिलेगा फिलाल अब विनिंग बर्संडेज की बात करें तो दोस्तों एंगलेंड का पड़ड़ा भारी है मतलब की तेज गेंद बाजो और इस्पिनर्स के लिए दोनों के लिए मदद मिलती हुई इस मैदान पे दोस्तों नजर आने वाली है जी हाँ तेज गेंद बाजों को और इस्पिनर्स को दोनों को यहाँ पर मदद मिलने वाली है 240 का स्कूर आज बनता हुआ नजर आने वाला है चलिए तो सीधे स्कूर कार्ट की ओर लेकर चलते हैं क्योंकि मुकाबला सुरू होने के लिए बस जा रहा है पांच मिनिट के अंदर दोस्तो मुकाबला सुरू हो जाएगा जो भी दोस्तामर से जुड़े हुए हैं हम आप सभ बतातू कि टीम ने आज बॉल सीध deals के टीम ने अज बॉलिंग करने का फैसला लिए हैं बेस यंदिह के टीम बॉलिंग करने का पहले वन्डे मैच में आप सबी का स्वागत हैं यह मुकाबला इंग्लिंड वूमेंड वर्सिस बेस्ट्रीज वूमेंड के बीच में खिला जाना है यहाँ पर आज बेस्ट्रीज वूमेंड की जो टीम है और टॉट जीतने के बाद पहले के इन बाजी करने का फैसला ले चुकी है अब फासला कितने देर तक रहेगा किस तरीके से होने वाला यह तो आने वाला समय बताएगा यह मकाबला के ला जा रहा है सर भी बेचर्ड स्टीडियम नौर्थ साउंड एंटी गो बेस्टिज में मैच के ला जा रहा है हमने आपको हेट्ड के बारे में बता दिया था एक बाद फिर से बता देते हैं क्योंकि मुकाबली बस शुरू होने जा रहा है तो हम आपको सीधे मुकाबली के ओर ले कर जाएंगे बेस्टिज की टीम पिछल रही है लगवाग बेस्टिज की टीम पिछल रही है लगवाग बेस्टिज की टीम इस मुकाबले में थोड़ी सी पिछल रही है लेकिन यह वन्डे मैच है बड़ा ग्राउंड है बड़ा मैच है और कुछ भी हो सकता है ऐसा नहीं है कि कुछ भी नहीं हो सकता है कुछ भी हो सकता है क्योंकि बेस्टमिस के साज़ेंगी पर मुकाबला हो रहा है तो मैच में कुछ भी हो सकता है कोई भी इस मुकाबले को जीत सकता है और कोई भी स्मैच को जीतने में कामयाव हो सकता है तो चलिए देखते हैं कि क्या होगा और अब हम सीधे लेकर चलते हैं आपको स्कोर काट की ओर क्योंकि मुकाबला शुरू होने के लिए जा रहा है खिलारी मैदन पर आ रहे हैं मैच के पूरी तरह से लगत लेने के लिए हम आपके साथ जुड़े हुए हैं और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमार साथ लगाता जुड़े रहने के लिए इस मकाबले के अंदर हम आपको स्कूर कार्ड थोड़ा लगाने का प्रियास करेंगे तो स्कूर कार्ड से और आपको जो है लगातर हम बताएंगे कि मुकाबला किस तरीके से होगा और कौन सी टीम इस मैच को जीतने में कामया हो सकती है तो देखते कि क्या हमें नेजर आने वाला है आज का ये मुकाबला बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का लगातर हमार सा जोड़े रहने के लिए इस मुकाबले के अंदर इंगलेंड वुमेंस की जो टीम है वो रोमान चक तरीक से दोस्ति इस मुकाबले के अंदर जाती हुई नजर आने वाली है जिकि टॉस जीतने के बाद पहल कफ्तान दोनों और बलेवाज यहांपर ओपनिंग करने के लिए थोड़े दिर में आने वाले हैं जहांपर आज की इंगलन की टीम की बात करें तो इंगलन की टीम में आप अलिसा कैफसी और तर्मीं बेमांट ओपनिंग करेंगी ऐसा मुझे नजरा राजिया अलिसा और यहां पर जो अपनिंग करने वाली है टॉस बेस्ट इंडीज बूमेन ने जीता है पहले बॉले करने का फैसला लिया है और आज के मुकाबले में अपको बता दू कि एक रूमान चक और एक अच्छा मैच हमें दोस्तों देख लगाता है लगाता है माँसे जोड़े रहें समयाच के अंदर और उमीद करते हैं कि दोस्तों एक बहुत ही बड़ी मुकाबला में दोस्तों देखने को मिलता हुआ नजर आने वाला है तो चलिए मुकाबली की शुरुआ दोस्तों होने जा रही है और खिलारी जो है वह मैं दोस्तों देखने को मिलता हुआ नजर आने वाला है तो चलिए फिलहाल एंट्री कर रहे हैं खिलारी मेदान पे और इस एंट्री में अब ताकिला हो रहा है फ्लेयर्स का देखते कि कौन कौन से फ्लेयर्स जो हैं आज के मुकाबले में एक बड़ी अवल्यवाजी करके दिखा सकते हैं एक अच्छा प्रदसन करके दिखा सकते हैं ये थोड़ी से उम्मीद हमें नजर आ रही है और उम्मीद करते हैं कि एक अच्छा मैच हमें दोस्तों देखने को मिलता हुआ नजर आने वाला है आज के दिन इंग्लेंड की टीम की तरफ से दोनों ही खिलारी ओपनिंग बल्यवास मैदान पर आने वाले हैं बहुत बद्धवास स्वागत हैं आप सभी के दोस्ते हम आपको बता हैं कि आज की मुकाबले में बहुत ही बड़ी मैच हमें देखने को मिलता हुआ नजर आएगा और आप लोग और दोनों हमारे से लगाता है इस मैच का आ खिलाडी मैदन पर आ रहे हैं जैसा कि आपको हम बता रहे हैं कि खिलाडी मैदन पर आ रहे हैं और मुकाबले की शुरुआत होने जा रही है खिलाडियों की बात करें एक रोमान चक मुकाबला हमें दोस्तों देखने को मिलेगा अभी तक देखा जाए तो इस मुकाबले के बात करें तो यहाँ पर एक बड़ी आ मैच हमें देखने को मिलेगा और गिंद बाजी में आपर दुख जा है हिंडरी आई हैं पहला ओवर लेकर हिंडरी की पहली ओवर की सुरुबात होगी लेकिन बल्लेबास कौन कौन से आएंगे उसकी हमाप खुजान करने देने वाले है क्योंकि बल्लेबास आने वाले हैं और देखते हुए को कौन कौन से बल्लेबास पहले बल्लेबासी करने के लिए आमिद रित होते हैं फिलाल यह बहुती बढ़िया और एक सांदर मुकाबला दोस्ता हमें देखने को मिलता हुआ नजर आने वाला है थोड़ा सा अपर डिस नहीं कर पाए हैं खिलारी अंट्री करके अभी तो खाजाए तो मुकाबला को शुरुआत होना है और देखने के कौन कोंसे जो खिलारी वह बल्लेबासी करने आएंगे स्मैच के अंदर और फिलाल किस तरीकी से दो मुकाबला है वहामें देखने को मिलता हुए नजर आने है है कि करे cr relevant है है कि खिलारी की बात कर दो बाथ पर देखाए तो खिलारी नहीं इसमस्या हो रहे है है अभी हम आपको बतांगे क्या प्रभ्लम साही है और मैदान पे क्या स्थितियां हमें नजर आने वाली हैं बहुत मुस्पागत है तो सबस्पाइब का लगाता है रमाँसा जुड़े रहा निकले इस मुकाबले के अंदर और फिलाल आप सबस्पाइब को बता दें कि चली यह मुकाबला सुरू होने जा रहा है और बता दें कि इंग्लेंड वुमेन वर्सिस बेस्टिनीज वुमेन की बीच मुकाबला चल रहा है इस वर की अगली गैंदर फस्पाइब के बाहर और बाहर जा रही थी इस बाहर बाइड बॉल का सारा आता हूँ अमपार का और बाइड बॉल के साथी स्कोर होगे टीम इंग इंग्लेंड वुमेंस का स्कोर तीन रन हो गया है विनाम विकेट के नुक्साबले में अभी तक उन्होंने नहीं कवाया है सांदर मकाबला एक रोमान चक मकाबला देखने को मिलता हुआ नजरा रहा है 5 मिंगेंड को अलेकर तेया एफएस से हेंड रिजाती हुई 5 मिंगें दिमाउंट लेकर बेमाउंटेस गिन को ड्राइब कर दिया है इस बार गेंजार एक्ष्टकावर के तरफ एक रंड पूरा कर लेंगे और एक रंड के साथ ही इंग्लेंड बूमेन का स्कोर बढ़कर हो गया है किसी के साथ ही अगर हम बात करें तो फिलहाल चार रंड पांच गेंडे हो चुकी है इस मकाबले के अंडर और एक रूमा चख मकाबला देखने को मिल लेगा हमारे लिए इस बार गेंग का बढ़तिता बात कि तर वेस्टीडीज की टीम पहले आप्ति की बाद एक ओवर के बाद चार हैं grown प्माप्त गे इक और चार हैं स्कोर इंग लेंड का बिना किसी बिकिट के नक्सान पे उम्यद करते हैं कि दोस्तों मुकाबला आच्छा हो और एक अच्छा मैच्छा मैच्छा मैं दोस्तों देखने को मिलता हुआ नजरा सकता है इंग्लियन्ड वुमेन चार रेसकोड टीम का एक बिकिट नक्सान पे एक और किसम आपती की बात अभी तक कोई बिकेट नहीं गवाया चाहूंगा और क्या अभी यहाँ पर कोई बिकेट मिलने के चांसे नहीं जा रहे हैं यह आने वाला समय बताएगा आप लोग चैनल को सस्क्राइब जरू करिए अगर अपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया ह और वीडियो को लाएक करिए अगर आपने वीडियो को लाएक नहीं किया है इसाथ ही फिल्लर आफ स्वी को बता दें किस्तवर की अगली गेंड बाद जाएंगे दूसरे होअबर की शुरुष का सामना करेंगे बेमाउंट जो नहीं अनुन आश्योर न होने यह तयार है और शबर की दूसरी ओबर की मेंकर करने को लिए और गाले स्वेसे जाते हुए और सामने को लिए वर्य existsटरम विमाउन जोने तीन गेंदों में दो रन बनाए हैं दोस्तों मैं आपको बाता दूँ कि आज बारिस की समभावना जता ही जा रही है इस ग्राउन फे बारिस होने की पूरी उम्मीदे हैं और बारिस 84% है तो आप समझ सकते हैं कि इस मैदान पे बारिस तो निश्चित रूफ से आद हमें देखने को मिलती हुई नजर आने वाली है अगली गेंद सुरकी लेकर तयार गेंद बाज जाएंगे दूसरी ओवर की शुरुआत होने जा रही है और दूसरी ओवर की अगली गेंद का सामना करेंगी बाज तनमे वेबाउंड जो की अभी तक फिलाल एक अच्छी बल्यबाजी और एक अच्छा प्रदसन करते हुई नजर आने वाले है इसी के साथ फिलाल अगली गेंद सुरकी लेकर तयार गेंद बाज जाते हुई दूसरी ओवर की शुरुआत होने जा रही है अगली गेंद सुरकी लेकर तयार फिरसे गेंद बाज आते हुए सामना करेंगी बलबाद तन में विमाउंट सामना करते हुई तीन गेंदों में विमाउंट ने दो रन बनाए है इंग्लेंड बुमेन का स्कुरे पाँच रन बिनाव विकिट के नफ्षान पे दूसरी गेंद सुरकी दूसरी ओवर की पहली गेंद को लेकर तयार गेंद बाज फिरसे जा रहे हैं अगली गेंद सुरकी लेकर तयार हैंडरी जाते हुए पहला है अगले गेंद सुरकी दूसरी गेंद के लेकर तयार तीसरी गेंद लेकर जाते हुए फिर से गेंद बाद जा रही है और एक और बाइड बॉल का सारा आता हुआ तो लगातार बाइड बॉल हो रही है इस उबर में दो बाइड बॉल आ चुकी है इस उबर की 34 ली गेंद को लेकर तही है और दोबारा फिर से जाते हैं हन्री शामना करेंगे वर लिवाज याँ पर चेरी एंड फारासर का जो की शामना कर रहे है अलिशा कैपसी इस बार इसकी अड़ को सीदे वले से खेला रन लेने का कोई मौका नहीं है स्कोर अभी भी इंग्लेंड बूबेंड का साथ रन है बिना विकेट के नुफ्टान पे 1.123 उवर की समावती के बाद तो 1.123 उवर के बाद स्कोरिंग लिएन बूबेंस का नौरण हो चुका है और बिना विकेट के नुफ्टान पे ये 5 माँ दूसरा उवर चल रहा है इस तोवर की अगली गेंड को लेकर तेयर गेंड बास फिस से जा रहे हैं और इस तोवर की चौती गेंड इस बार बड़ी असोट केल दिया है इस गेंड को बैकपट पॉंट के तरफ पीछे फिल्डर मौजूद जा रहे हैं भागते हुए लेकिन जब तक गेंड को बाउंडरी के नजदिक जाके गेंड को फिल्ड करेंगे बल्ले बाजों ने आसानी के साथ 203 रन पूरे कर लिए हैं और इन तीन रनों के साथ ही इंगलेंड का स्कूर हो चुका है पांच मी गेंड को लेकर तैयार फिर से किन बाजी लेकर जा रहे हैं इस वर की पांच मी गेंड का सामना करेंगी वलवाद तनमे बीबाउंट जिनोंने पांच गेंडों में तीन रन अभी तक बनाए हैं आप सभी लोगे एक साथ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए बहुत बहुत धहनवाद आप सभी का मरसा लगातर बने रहने के लिए अगली गेंड स्वर की लेकर तयार फिर से गेंड बास फिर असर जाती हुए चैरी की बात करें तो लगे तक फिलार अच्छी गेंड बास जिनोंने करके देखाईए पांच मी गेंड बहुत अच्छी गेंड तीज़ बास बास बेमाउंट ने लेकिन गेंड और बले का संपरक नहीं हुआ बाकी का काम बिकट कीपर ने पूरा किया इसी के साथ ही अगली गैनस ओवर की लेकर तयार गेंद बास विस्टे जाते हुए इस ओवर की आखरी गैन को लेकर तयार दूसरे ओवर की आखरी गैन लेकर जा रहे हैं दसरन बिनाव विकेट के नक्षान पे दो ओवर का खेल पूरा हो चुका है इसी के साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दू कि इस वंडे मैश में फचास पचास ओवर के खेल में टॉज जीता था बेस्टिरीस की टीम ने पहले गिंद बाजी करने का फैसला लिया और बेस्टिर पहले गिंद बाजी करने आएगा यह दिखने बाली बात हो सकती है अगली गिंद बाजी करते है इस बार बढ़िया सोट खेला है और इस बार पहला चोका लगाया है इंग्लेंड बूमेंस टीम की तरफ से अलिसा कैपसी ने चौका लगा दिया हिस बार ड्राइब कर दिया था एक्स्टरक अवर की दिदरफ गिंचरी की बांडरी की बाहर 4 रनों के लिए कमाल का सौट कमाल की बल्ले बाजी आप अलिसा कैपसी कर रही है 6 गैंडों में 8 रन बना कर खिल रही है अगली गैंडों के लिए करते हैं फिर से हंडरी जाती हुई दूसरी गैंडों का सामरा करेंगे अलिसा कैपसी इस बार इस गैंडों को सीडिये बल्ले से कहला है रन लिने का कोई मौका नहीं है इंगलेंड बुमेंड का स्कूर 14 बिना विकेट के नकुसान फे फिलाल 2.2 ओवर की समापती के बाद तो अगली गैंड इस वर की ले करते हैं फिर से गैंड बाज आते हुए तीसरा ओवर चल रहा है टॉस जीता वेस्टनीज बुमेंड ने बल्ले गैंड बाजी करने का फैसला लिया और इंगलेंड को बल्ले बाजी करने के लिए आमन दित किया गया यह सर्वी बिन रिचर स्टेडिया में मैच किला जा रहा है अगली गैंड सुर की ले करता है फर से हंडी जाते हुए सुर की तीसरी गैंड सामना करेंगे लिच से कैप सी अगली गैंड पर फ्लाल फॉत ही अच्छी गैंड अंदर आती है और की डिलिवरी तिस गैंड को खेला है कोई रन नहीं मिलेगा दो दसमना तीन ओवर के बाद इंगलेंड का स्कोर है चोग दरन विना विकेटिक नुक्षान पे जहाँ पर अच्छा खासा मकाबला भी तक में देखने को मिल रहा है दोस्तो इंगलेंड बुमेंड की टीम एक बड़ी टीम है और अच्छी टीम नज़ा रही है लेकिन बेस्टिंडिस की टीम भी मकाबला जीए सकती है क्योंकि बेस्टिंडिस की घर में मकाबला हो रहा है बेस्टिंडिस की सरजमी पे मकाबला हो रहा है तो बेस्टिंडिस की टीम भी इस मैच को जीतने में कामयाब हो सकती है फिलाल चौती गेन को लेकर थे आर फिर से हैंडी जाती हुई हैंडी का ये दूसरा ओवर है टीम का ये चौतीसरा ओवर लेकर आई हैंडी अपने ओवर की चौती गेन को लेकर जाएंगी सामने करेंगे अलिसा कैपसी इस बार कैपसी ने उठा दिया है गेन को और गेंद जा रही है डीप मिड विकिट बॉंडरी के बाहर चार अनों के लिए बन बाउंस बॉंडरी के बाहर तो इस बार कमाल का चौका आता हुआ बलेबाज अलिसा केफसी के बले से निकलता हुआ एक सांदार सेकंड बॉंडरी आती हुए इनके बले से दो चौके लगा चुकी है और से के साथ टीम इंग्लेंड का स्कोर होगा इंग्लेंड बूमेंड का ठारा रन भिनाम विकिर्ट कुपसान पे दो दसंदो चार ओवर की समापती के बाद तो कमाल की बल्ले बाजी और कमाल की प्रदसन को देखते हुए अभी तक इंग्लेंड बूमेंड की टीम अब चौके चौके लगाने में कामयब हो रही है और दो चौके अभी तक सिनिक्स में आचुके इंग्लेंड के लिए इंग्लेंड बूमेंड टॉस आरने के बादा इनको बल्ले बाजी करने का मौका मिला है इस बार आकरी पांच मीं गेंड पर इस बार कट कर दिया है गेंड आ रही ये थर्ड मेंड की तरफ थर्ड मेंड की फिल्डर पीश से मौज़ोध है जब तक इनको फिल्ड करेंगे बल्ले बादों ने असानी के साथ एक रन पूरा कर लिया है और एक रंड के साथ इंग्लेंड वुमेंड का स्कूर 19 रंड बिना विकेट के नुक्सान पे तो कहीं न कहीं इंग्लेंड वुमेंड की टीम ने फिलाल 19 रंड बना लिये हैं तो तीन ओवर की समापति के बाद बेस्टमी चमाता हूँगा इंग्लेंड का स्कोर है 19 रन विना विकेट के नुक्षान पे तीन वंडे मैचेस और तीन टी-ट्वंटी मुकाबले पहला वंडे मैच आज खिला जा रहा हैं और दूसरा जो वंडे मैच होगा दोस्तों वो 6 त सारी को खिला जाएगा तो कई ने कहीं आप सभी को मैं बता दूं कि यह वंडे मैच है सभी वंडे मैच साड़े ग्यारा वजें भारती समयने सार खिले जाएंगे रात के अगली गैंस वर के लिका तयार चौथी ओवर की शुरुवात उने जा रही हैं और चौथे ओवर की पहली गैंड का सामने करने कर तयार हैं बल्लेबास अलिसा कैफसी जो ने दस के अदों में अभी तक 13 रन बनाए हैं और बही पर इंगलिन का स्कुर 11 रन बिना विकेट के नक्षान पर इस वर की अगली गैंड सौथी गैंड चौथे ओवर की पहली गैंड बढ़िया और कमाल का प्रदसन अभी तक हमें देखने को मिलता हुए इस मैदान पे नज़र आ रहा है अगली गैंड सोभी के लेकर तयार चेरी जा रही हैं सामने करेंगे लिसा कैफसी जिनों ने गैंड हमें 13 रनों की पारी खेली है लिसा ने कमाल कर सकते हैं लिसा जो कि अभी तक अच्छी बल्ले बाजी करके दिखा सकते हैं लेकिन इस बल्ले बाज के दोरा देखते किस तरी किस मैच को लेकर जाने वाली है तेरा रन बनाकर खेल रही है गैरा गैंडों में एलिसा कैफसी के लिए अगली गैंड लेकर जाते हुए आपर चेरी जा रही है दूसरी क्या एक बड़ा विकिट देखने को मिलेगा जी नहीं बड़ा सौर्ट देखने को मिला है पंच कर दिया गेंद को चारणों के लिए कमाल का सौर्ट अंदर आती गेंज गुड लेंड की बॉल थोड़ी से अंदर आई उस गेंड को समय मिलते हुए पंच कर दिया था एक्स्टर कवर की तरफ चली के गेंड दंदर आते हुई कोई फील्टर पीछे मदूद नहीं था उसका पूरा फायदा उठाया बल्ले बाजी मैं अलिसा गोपसी ने और एलिसा केपसी इसी चोके के साथ ही तीन बॉंडरी लगा चुकी है अभी तक इंगलेंड बुमेंड के लिए जो तीन बॉंडरी आई हैं वो इनके बल्ले से गेदो में थोड़ी सी अकरमक से बल्ले बाजी करती हुई नजर आ रही है अगर हम बात करें पहले सकेपसे बारा गेदो में 17 है रन बनाकर अभी भी नट्र लगाता रहे आपर जो है खेलती हुई नजर आ रही है अगली गैन्ट स्वेकी ले करता है यार और सी के साथी पहला जटका लगता हुआ जी हाँ दोस्तों इंग्लेंड बुमेंस की टीम को पहला जटका लग चुका है तेइस के स्कूर पे इंग्लेंड बुमेंड ने अपना पहला विकेट कबा दिया है बहुत बड़ा जटका लगा है ये एलिस कैपसी ने अभी तक फिलाल देखा दा तेइस कैपसी ने सत्रा हरन बनाए है तेरा के दो में लेकिन दुरभाग पूर्ण बड़ा सोट लगाने का प्यास किया बलने का किनारा लगा और सीरी गेंड चले गए बिकेट कीपर के दस्टानों में इसी के साथ ही इंग्लेंड बुमेंस का स्कूर 23 रन एक बिकेट के न लगष्टान पर तो भांचि में खास़र से एंग्लेंड की टीम जो है अपना पहला विकेट गवा चुकी है अब यहाँ पर बैसनेडिस की टीम ने रहात ली होगी विकेट के बात क्योंकि विकेट मिलने से कही न कहीं बैसनेडिस की टीम भी इस मुकाबले में बाफ़शी कभी भी कर सकती है तो ये देखने वाली बात होगी कि कितने देर तक इंग्लेंड की टीम जो है आज के मकाबले में अपनी बाफसी का विगुल बजाएगी और किस तरीके साथ प्रतसन करने वाली है तो फिलाल आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है आप साल लगातार जुले रहने के लिए इस मकाबले के अंदर और आज का जो मैच है वो रोबाच एक मकाबला में देखने को मिलता हुआ नजर आ रहा है तो जितनी के बाद आज इस मैदान पे दोस्तों पहले गिंदबादी करने का फैसला बेस्टरीस की टीम ने लिया और बेस्टरीस की टीम अभी तक फिलाल देखा जाए तो अच्छा काम करती हुई नजर आ रही है इस मकाबले के अंदर फिलाल तीन दसम्दा तीन ओवर के बाद स्पूर टीम 23 रन एक विकेट के अनुक्षान पे अगले गैना सुमर की चौसी गैन अच्छी गैन थीज़ बहुत ही सांदर गैन बले बाद सूपी डंकले आई हैं बले बादी करने के लिए और सूफियर डंकले के लिए सूपी की पांच मिहींग को फिस्य ले करते आर ग्यिन बाद जा रही हैं चेरी चेरी ने अभी तक फिलाल दिखा जा दोस्तों तो विकेट निकाला है और एक विकेट उन्होंने अभी अभी निकाला है और देखते कि किस तरीक से मैंच को लेकर जाने वाली हैं बहुत बतनवाद आफ सभी का मरसल लगाता है जुड़े रहे निकले सी के साथ अगली के अगली के लिए करते हैं पाच मिंगे इनको लेकर जारी है इस बार अच्छी के एंथे लेकर लेकर इस बार बल्ले का किनारा लगा के अगली फाइल लेकर फिल रह उसके पीछे बाग के बाद चौथा ओवर चल रहा हैं तीन दस्मापती के बाद इसकूर है इंग्लेंड का चौवीस रन एक बिकेट के नक्षान पर अगली गैंद सवर की आखरी गैंद को लेकर जाते हुए फिर से गैंद बाद सामने करेंगे बेमाउंट बेमाउंट इस गैंद को हुए नजर आ रहे हैं शुरुआती ओवर से देखते हैं कि किस तरीके से मैच को लेकर जाने वाले हैं फिलाल पांच में ओवर की शुरुआत होने जा रहे हैं पांच में ओवर की पहली गैंद को लेकर तरहा है तरन में भी मांट जाती हुए नोगे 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 दो में बेस्टनीज बुमेंट की बेस्ट में दोस्तों माच खिला जा रहा है और आज देखते कि किस तरी किस्त माच को लेकर जाने वाली है खलाल पांच में ओबर की शुरुआत होने जा रही है और पांच में ओबर की पहली गैन का सामना करेंगे बल्ले बाज से हाँ पर देखा जाए तो सूफिया टंकली जोनने दो गैनों में एक रन बनाया है अभी तक देखा जा तो सूफिया ने दो गैनों में एक रन बनाकर खेल रही है देखते किस तरी किस्त माच को लेकर जाने वाली है लड़ सी के साथ इस और की अगली गेंट को लेकर त्यार पांच में ओवर की पहली गेंट को लेकर जाते हुए गेंट बाद सामना केरिंगे बले बाद सूपिया डंक के लिए दो गेंटों में एक नम नाकर केल रहे हैं क्या एक बड़ा सौट देखने को मिलेगा जी नहीं इस और की पांच मेंवर की पहली गेंट अच्छी गेंट इस बार इस गेंट को खिलने का प्यास किया लेकिन रन लेने का कोई मौका नहीं है अभी भी रूसक इंग्लेंड बुमेंड का 24 रन है एक बिकेट के अनुक्षान पर पांच मां और चल रहा हैं देखते हैं मुकाबला किस तरीगिस सांगे जाने वाला है किस प्रदासन है दोस्तो देखने को मिलेगा अगली गेंस बात हो सकती है इंग्लेंड बुमेन का स्कोर 24 रन एक बिकेट इक नुक्त आन पर इस बार बड़ा सौट लिकन लगाने मे काम आप रही है गेन जारी है इस बार एक्षटर कवर की तरा डीप एक्षटर कवर पर फिल्डर मौज़ोद जब तक इनको फील्ड करेंगे पर लिवाजों ने दोनों लगातार छोड़ बदलते हुए हेंडरी का ये दूसर तीसरा ओवर हेंडरी अभी तक 15 रन दे चुकी है कोई विक्र लेने में कामयाब नहीं इस वर की 30 गेंड को लेकर जाती हूँ हेंडरी सामना करेंगी बल्ले बाज यहां पर देखा जैस सूफिया डंकली इस बार डूप डंकली नेस गयंड को कट करने का प्रयास किया लेकिन बल्ले का समपर करनाई बागी का गाम विकट की पर ने फूर डिकरत है वावर की चोथी और ल करते हैं फिर से गेंड वाज रदा बढ़ा अपील हो रही है बहुत करीबी मामला है अमपार आउट देंगे कि नहीं जी नहीं मना कर दिया अमपार ने और से के साथ ही क्या रिबू लिया जा सकता है बहुत ही करीबी मामला है बहुत ही करीबी मामला है क्या आउट दिया जा सकता है क्या आउट दिया जाना चाहिए था बहुत ही नजदी की मामला लबी डबलू का इंग्लेंड का दूसरा विकेट बहुत बाल बाल बचा है अमपार कॉल्स नोट आउट दे दिया गया है अगर रिवी भी लेते हैं तो यह कॉल्स अमपार कॉल्स के चलते हुए एक मुकावले में कहीं बेस्टिणीस के लिए जीवन जो है विकेट मिलने के चांसेज बहु एक बाद फिर से रन नहीं मिलेगा तो स्कोर हो गया 26 रन इंग्लेंड बुमेंड का एक बिकेट के नक्सान पे 4.5 ओवर की समाप्ति के बाद अगली गैंड सुबर के लेकर तयार आखरी गैंड को हैंरी लेकर जा रही है सामना करेंगी बले बाद सूफिय डंकली ने तीन रनों के लिए एक मात खिलाडी मौदूद था लौगान की तरफ लेकिन कामे आप नहीं हो पाएंगे दाई और से गैन चली गई गोली की रपतार से बाउंडरी के बाहर चार रनों के लिए तो कमाल का चौका आता हुआ और सी के साथी स्कोर इंग्लین्ड बूमेंड का 30 रन हो गया है एक विकेट के नक्षान पे पांच ओवर की समापती के बाद 6 रन प्रती ओवर से रन बन रहे हैं इस मकाबले के अंदर तो आप समझ सकते हैं कि 6 रन प्रती ओवर से रन बनते हु पे कमाल की बल्लेबाजी और कमाल का प्रदसन हमें देखने को बिलता हुआ नजर आने वाला है इसी के साथ ही फिलार आप सभी का वद्बस वागत है हमारे पचास लाइक होने बाले हैं आप लोग जली जली चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और वीडियो को लाइक जरू करिएगा आगले गैनस तोबर की चट में अबर की पहली गैन नहापट चेरी की और चेरी की पहली गैन को खेल दिया है बांडरी के बाहर चार अनों के लिए नेश्चेत रूप से बहुती गजब का सौट इस बार गैन को आने का इंतजार किया और अन्दियम समय में आखरी छड़ों में अपने हलके हाथों से गैन को कलाईयों को प्यू करते हुए गैन को फाइन लेक बांडरी के बार भेदिया है चार अनों के लिए वसी के साथी इंग्लेंड का स्कोर हो गया है फिलाल 34 रन एक बिकेट के नुक्सान पे 34 वाण इंग्लेंड बुमेंस फाइफ पॉइंट बाइन आवर्स की समापती के बाद अगली गैन उपिस्टम के बहुत बाहर और अगली बैंड पर फिलाल दोखा जाए तो बाइड ब बाइड बाल का सारा आता हुआ और बाइड बाल के साथी स्कोर टीम इंग्लेंड का 35 रन एक बिकेट के नुक्सान पे 5 दसमलाव एक उबर की समापती के बाद तो 5 दसमलाव एक उबर के बाद स्कोर इंग्लेंड बुमेंड का 35 रन एक बिकेट के नुक्सान पे अगली गै तीसरा अबर डाल गी हैं 16 रन देकर एक मातर विकेट मिलेने में काम आप रही हैं अगली गैन स्टोरी के लिए करती आ रहे हैं सामने करेंगे वाले वत्तन में विबाउंड जिन्होंने 10 गैदों में 7 रन बनाए हैं टीम इसकोर इंगलेन मूवन का 35 रन एक विकेट के नुक्षान पे अगली गैन का सामने करने करने देखते हैं देखते हैं दोस्तों के मुकाबला किस तरह के साहपर हमें देखने को मिलता हुआ और नजर आने वाला क्या मुकाबला मैं दोस्तों देखने को मिलेगा आज किस मैदान पे अगर हम बात करें मुकाबला एक रुबाटचक और एक सबर्दस हमें देखने को मिलता हुआ नजर आने वाला है इसी के साथ ही फिलाल अगली गैंस्वर की इस वर की दूसरी गैन अच्छी गैन तीर रन नहीं मिलेगा इसकोर अभी विरुकावा इंग्लेंड वूमेंड का 35 रन है एक बिक्ट के नुक्सान पे 5.12 और की समापती हो गई है अगली गैन स्वर की लिए करती है फिर से गैन बास जा रहे हैं और स्वर की अगली गैन का सामने करेंगे तन्मे बिमाउंड जनोंने 11 गैदों में साथ रनों की पारी के लिए गजब का मुकाबला है बहत्रीर मुकाबला है आप लोग एक साथ वीडियो को लाइक करिए और अगर आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सस्क्राइब जरू करिएगा बहुत बस्वाकर आप सबीगा अमारे साथ लगातार जुड़े रहने के लिए स्मैच में फिलाल स्वर की अगली गैन्स तीसी गैन को इस बार पुल करने का प्रयास था लेकिन रन नहीं मिलेगा तो स्कूर अभी भी रूका इंग्लेंड बुमेंज का 35 अखिट के नुक्सान फे 500-6 थैन और तीन ऑवर के बाद तो डेफिनिटली 5 थैन दवा तीन ऑवर कि इस मारपति की बार सकूर इंग्लेंड बुमेंज का 37 रन एक विकिट के नुक्राइब Cuba चटमे ऑवर की चोधियंग को लेकर ते जा रही है, चेरी, सामना करेंगी बवलेबास, तनमे बेबॅट, तनमे बेबॅट की बात करें तो शाionar नोड़कर किल रही है, 13 गेंदों में, अच्छी बवलेबास ही कर सकती है, लैकिन अभी तक देखा जाया, इनके मुकाबले की बात करें, तो वाउंट इस बार इस गेन को खिला है क्या एक बड़ा सौट लगाएंगी दिखने वाली बात होगी पाँच मी गेन का सामना करेंगी अगले गेन का तन में वेबाउंट जो की 7 रन बना कर खिल रहे हैं इस बार बढ़िया सौट खिला है गेन 2 रनों के लिए जा रही है और 2 साथी स्कोर हो गया टीम इंग्लिंड वुमेन का 37 रन एक विकेट के निक्सान पे 5.5 ओवर की समापती के बाद तो 5.5 ओवर की समापती के बाद स्कोर इंग्लिंड वुमेन का 37 रन हैं एक विकेट के निक्सान पे 6.5 ओवर चल रहा है जाएगए, सामना करेंगी बलिबाज आखरी गेंद लेकर थ्यार छेड़ी जाती हुई चेड़ी की आखरी गेंद पर कोई रन नहीं मिलेगा आवबर की समाथि, छेज़ूर की समाथि के बाज 37 स्कोर्टीम का एक विकिट के आर नुखशान पे तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि 6 ओवर का खेल पूरा हो चुका है और 6 ओवर की समाप्ति के बाद स्कूर टीम है इंग्लेंड का 37 रन एक विकिट के नुक्षान पर है तो 37 फो बान है अच्छी कैसी बल्ले बाजी चल रही है लगातार रनों की बात करें तो 6 रन पर्टी ओवर से रन बर रहे हैं जो कि एक अच्छा और एक बड़िया मुकावला में देखने को मिलता हुआ नजर आ रहा है आज की अगर हम बात करें और देखने कि किस तरीके से मैच को लेकर जाएंगी बहुत ही रोमान चक और एक अच्छा मैच हमें देखने को मिलेगा टॉसा जीता था बेस्टिनीस की टीम ने और बेस्टिनीस की टीम ने तो टॉस जीतने के बाद पहले गेंद बाजी करने का जो फैंसला है वो लिया है तो अभी तक फैंसला साबित होता हुआ नज़रा रहा है आप लोग एक साथ वीडियो को लाइक प्लीस लाइक दे वीडियो और प्लीस सब्सक्राब दा चैनल सभी लोग अवाब स्वागत है हमार सा लगाता है बने रहने के लिए इस मकाबले के अंदर फिलहाल अब साथ में ओवर की सुवात होने जा रही है और साथ में ओवर में क्या एक और विकट मिलेगा बहुत अमीद है तो मुझे लग रहे हैं कि विकट आ सकता है इस ओवर में लेकिन फिलहाल एस ओर की पहली गेंद अच्छी गेंद थी एक रन फूरा कर लिया बल्ले बाजों ने और एक रनों के साथ इंगले बुमेन का स्कुर बढ़ता हुआ 38 हो गया है एक बिकिट के अनुक्षान पे कमाल की बल्ले बाजी और कमाल का प्रदसन हमेश मैंच में दोस्तों देखने को बिलता हुआ नजर आ रहा है इसी के साथ शाथमें ओर की दूस्ती और किया है इस बाहर एक रन और μिलेगा एक रन के साथ ही इंग्लेंट बुमेन का स्कुर हो गए है 49 रन एक बिकिट के नुक्षान पे साथमा ओवर चल रहा है इस मुकाबले के अंदर जिहां दोस्तों तो साथ मां ओवर अभी तक फ्रिकात चलता हुआ नजिरा रहा है इंग्लेंड बुमिन का स्कूर 49 रन हो गया है एक बिकिट के आनुक्षान पे इस तोबर के अगली गैंद को लेकर तया आतीसी गैंद देकर जा रही है आपर हेंडी सामने करेंगे आपर सूपिय डंकिले इस बार डंकिले क्या बड़ा सोट लगाएंगी जी नहीं इस बार अंदर आती गैंद स्विंग होता हुआ गैंद पैट से टकर आई अपील हुई छोटी सी लेकिन मजबूरन इस अपील को नोट आउट दिया जाना चाहिए क्योंकि बहुत उपर गैंद लगी थी इसलिए हम पारनेस गैंद को अपील को नकार दिया है स्कोर अभी भी 49 रंड इंग्लेंड वूमेन का एक बिकिट के आनुक्सान पे रुका हुआ है चेदा समलो तीन ओवर की समापती हो गई है तो चेदा समलो तीन ओवर की समापती के बाद स्कोर इंग्लेंड वूमेन का 49 रंड एक बिकिट के नक्सान पे फलाहल अगर हम बात करें स्वर की चौती गेंड को लेकरते है फिर से हन्री जा रही इस बार ड्राइब कर दिया है गेंड को हवा में गेंड है क्या फिलर्स के नीचे जा पाएंगे बहुत ही लंबा उची गेंड गई है और सी के साथ ही विकेट मिलता हुआ जी हाँ दोस्तों मैं आपको बता दूँ बहुत देर तक हवा में रही गें नूची चली गई थी ड्राइब करने का प्रयास्ता बल्ले का किनारा लगा उपर हवा में चली गई सीधा फिलर के हाथों में और सी के साथ ही इंग्लेंड बुमेंड का एक और विकेट जाता हुआ बड़ा जटका लगा है इंग्लेंड 49 पे दूसरा बिकेट गवाया सूपी डंकिली जो की बहुत अची बल्ले बादी कर सकती थी वो आउट होकर जा रही है एक अची पारी खेल सकती थी ग्यारा गैदों में आट नुना के खेल रही थी लेकिन आखिरकार एक बड़ा बल्ले का टॉप एज लेकर गेंड हवा मे चले गई और फीसे फील्डर नो मौजूद रोने केंट को आसानी के साथ अपने बिल्कुल बहत्री तरीके से कैंच पकलते निराएं और सी के साथी ये साथ में होगर की चौती केंट पर एक और जटका लग चुका इंगलेंड बुमेंड के लिए 49 पे दूसरा विक्रिट बूर्ट ने कवाया और इसमोगावले में बात करेंगे तो सुर्गोफ बैस्टिस की टीम भी बाफसी कर रहे हैं तो मकावले में भाई साथी में अग्ली गंपाच मिगेंड को लिकरते हार नए वल्यवाज आ गया है साइवर और उमीदे होंगी निचाली साइवर से हुव कि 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 किस तरी के समयाच को ले कर जाएंगी क्योंकि एक बहुत अच्छी बल्ले बाजी ये कर सके हैं और एक अच्छा मुकाबला इनकी उपर हमें आज बड़ी है जिम्मेदारी के साथ ये बल्ले बाजी करते हुई और नाजर आने वाली हैं तो फिलाल पांच मीं गैंस्व साइवर ने को सीड़े वहले से के रहे हैं रन लेने का कोई मौका नहीं है सीधा गहीं फील्डर के हाथ में गैंद बाजी सामना करेंगी आखी गांट का च्छेट असनल पांच ओवर की बार अगले गैन इस ओवर के ले करते है और गेंद बाद दोड़ती हुआ अमपार को क्रॉस की आई गैन गुडलेंड की बॉल अंदर आती गैन को सीधे वले से वापसर से केला इस बार गैन गई सीधी मिडलन की फिलर के हाथ में तीर गैती से गैन के इसलिए रन लेने का कोई मौका नहीं डॉट बॉल के साथी ओवर की समापती साथ ओवर का खेल पूरा इंगलेंड का स्कूर 49 रंद दो विकेट के नक्सान पे तो इंगलेंड वुकेट के टीम ने 49 रंद बना लिये हैं दोस्तो दो विकेट नक्सान पे साथ ओवर का खेल पूरा हो चुका है और साथ ओवर की समापती के बाद इंगलेंड वुमेन ने 49 रंद डाली हैं दो विकेट के नक्सान पे टोज जीतने के बाद पहले आज के मुकाबले में ग्रीन बाजी करने का फैसला वेस्ट इंडीस के टीम ने लिया है और वेशनिस की टीम आज के मुकाबले में पहले बॉलिंग करने का जो फैंसला है वो कितना सही साबित हुआ है आई वी तक तो सही साबित हुआ है क्योंकि विकेट्स भी मिले हैं और उतने रन भी नहीं खर्च किये हैं कहीं नहीं पर फैंब से रन खर्च कर रहे हैं तो इतनी जादा रन भी यहाँ पर नहीं आ रहे हैं इस मकाबले के अंदर इसे के साथ ही फिलाल अगली गन्स बनाना बड़ा मुस्किल हो जाता है तो मिलेगी तो मुकाबले में आप पीछे जाएंगे फिलाल अगली गेंट को लेकर जा रही है अपर गेंट बाजी में चेरी है सामने करेंगे वलबा टर्मे विमाउंट तर्मे विमाउंट ने दस रन बना कर खेल रही है 17 गेंटों में अगली गेंट का सामने कर रिकल तयार है रहे हैं और देखते हैं कि किस तरी किसे मैंच को आंगे लेकर जाने वाले हैं इस मैंच में उम्मीद करते हैं अगली गेंद इस वार बाइड का इसारा आता हुआ और इस बाइड बाल के साथ ही स्कोर होगा टीम इंगलेंड बुमेंड का चानीस रन दो विकिट के नक्सान पे साथ असमला दो ओवर की समापती के बाद तो कहीं ने कहीं साथ असमला दो ओवर का खेल पूरा हो चुका है और इंगलेंड बुमेंड का स्कोर है चालीस रन दोस्तों दो विकिट के नक्सान पे टॉस जितने के बाद पहले गेंद वाजी करने का फ बहुत ही सांदार गेंद लेकिन रन लेने का कोई भी मौका नहीं है स्कोर अभी उरकवाय टीम का 40 रन है दो विकेट गुनकसान पे 7.3 ओवर की समापती के बाद तो 7.3 ओवर का केल पूरा हो चुका है इंग्लेंड की टीम का स्कोर है 2.4 ओवर के बाद इंग्लेंड की टीम आज चौस हारी है और टौस हारने के बाद पहले आज के मुकाबले में गेंद बादी करने बल्ले बादी करने का मौका मिला है इंग्लेंड वुमेंस के लिए फिराल इसी के साथ ही सोर की अगली गेंद अच्छी गेंद थी इस बार शानदार गिंद, कौन बनाती हुई गिंदर की तरफ आई, बल्यवास को एक बाब बीट कर दिया है, चौती गिंद पर कोई रन नहीं मिलेगा, लगातार अच्छी गिंद बाजी हो रही है, वेस्टिनीज के दोरा, वेस्टिनीज बुमेंस टीम लगातार बहुत अच्छी बुमेंस का चाली सिरन, दो विकेट के अनुक्षान पे, अगली गिंद स्वर की पाच्छी गिंद को लेका तियार, चेरी एन जाती हुई इस बार सिकेंद को खेलने का प्यास नहीं किया, बहुत बाहर गिंद थी, और पस्टम के बाहर, बाइड बाल तो नहीं होगी, लेक फिर सिर्जाते हुई गिंद बास साबने करेंगे तनमे बिबाउंट, 21 गिंदो में तनमे बिबाउंट, 10 नम राए है, टीम इंगलन मुववन का स्कूर, 40 रन, 2 विकिट के नुक्सान पे, 7-5 ओर किसम आ अपती के बाद, औहो, खराफ गिंद बाजी, खराफ गिंद बाज दे रहे हैं आप समझ सकते हैं कि अगर आपने हैर ओबर में एक दो वाइट दी तो अगर आपने मां लीजिए 30-40 रन अगर दे दी एक्स्टा वें तो एक बल्लेवास का काम कर जाएंगे वो 30-40 रन तो वेक्स्टा से बचना होगा फ्ललाकरी गैंसुर के लिए करते हैं चेरी रन दो विकेट के नक्सान पे आठ ओवर की समापती के बाद तो आठ ओवर का खेल पूरा है आठ ओवर की समापती के बाद इंग्लेंड मुमेंन का स्कोर ते तालीस रन दो विकेट के आनक्सान पे कमाल की सौट कमाल की बल्ले बाजी और कमाल का प्रदसान अमय देखने को बिल रहा है दोस्तों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं प्लीस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जिरू करिएगा और वीडियो को लाइक जिरू करिएगा तो फिलाल आठ ओवर की समापति के बाद इंग्लेंड का स्कोर है 43 रन दो विकेट के नुपसान अब यहां से देखा आया तो 9 में ओवर की सुरुआत होने जाएगी और 9 में ओवर में किस तरीके से सुरुआत होगी देखने वाली बात हो सकती कि 9 में ओवर में क्या विकेट ले पाएंग एक और मुझे लगता है कि आ रहा पर जो है रन लगातर आप देखने को मिलते हु भई यहां पर उम्मीद है कि 200 सूपर का स्कूर बनाने जा रहेंगे लिएंग फिलाल 9 में ओवर की पहली गेंद आपर हैंडरी लेकर आएं अपना चौथ पांच मावर लेकर आएं टीम का यह 9 मावर लेकर आएं पहली गेंद इस बार अच्छी गेंद इस बैर गेंद को ख आने वाली हैं फिलाले सूर की दूसरी गेंद बहुत अच्छी गेंद थी इस बार आवर पिच बॉल अच्छी गेंद का प्यो कि आंदर आती गेंद मिस्रन की अगती में और बल्ले बास को चक्मा दिया इस बार रन नहीं मिलेगा तो इसकूर अभी भी इंग्लेंड बुम खोलेंगी फिलाल अगली गेंद ओहो इस बार बिल्कुल सम्मान किया गेंद को अंदर आती गेंद को गुडलेंड की बॉल एक पैर को आंगे बढ़ाया और गेंद की लाइन में जाके गेंद की पिच तक जाके गेंद को बहीं पर दबा दिया फिल्डर खुद गेंद जरूर कर आगा अगर आपने वीडियो को लाइक कि नहीं क्या और अगली पैस्कृइब नहीं किया तो चैंटो को सस्क्राइब जरूर करिएगा फिलाले की के साथ एगले यह लीए के लिए कर देयार पांच मेंद को लेकर जा रहे हैं यहां पर किन्दबाजी में हैं दी सा लग नहीं पड़ेगा कि अभी शुरुआती मैंचे और अभी थोड़ा विकेट्स भी गिरे हैं तो जिससे विकेट्स को बचाने का प्रियोग किया जा रहा है थोड़ा सेट होने का प्रिया इंदर किया रहा है दोनों वल्लेवाज के लिए पांच मी गैंद एक और अच्छी गैं थी गती में परिवरतन था वल्लेवाज ने इस गैंद को डख किया और जाने दिया विकेट कीपर के दस्तानों में बाकी का हम विकेट कीपर ने पूरा किया अगली गैंद सुर की लेकर तयार आखरी गैंद को लेकर जा रही है गैंद बास और आखरी गैंद का सामना क गेन थी लेकिन इस बार रण नहीं मिलेगा इसकोर टीम का भी इंग्लेंड वुमेंड का 43 रन दो विकेट नुक्सान पे नो ओवर की शमापती के बाद नो ओवर का केल पूरा है और नो ओवर की शमापती के बाद इसकोर टीम इसकोर इंग्लेंड वुमेंड का 43 रन दो विके कि समापती के बाद इंग्लेंड बूमेंस की टीम जो है और लगातार एक अच्छा काम कर रही है लगातार बड़ी है बल्लेबाजी यहां पर हमें देखने को मिल रहे हैं लेकर देखते हैं कि किस तरीके से बल्लेबाजी देखने को मिल रही है फिलाले स्वर की अगली के दस्मे और की शुरुवात ओने दा रही है स्वर की दस्मे और की पहली के जोर दार अपील अंपार ने नकार दिया है अपील को जोर दार अपील हुई तर आने वाली है फलाल अगली इसुक्र की ले करते हैं और गेंद बाज जाते हुए अगले एग्ली इस्वर की दूसरी गेंद को ले कर जाएंगे सामने करेंगे तनमे मज़ा तनमे में मज़ाओं को पुल कर दिया गेंद भरी यहां पर देखा जा दोस्तों तो मैं आपको बता दूँ यहां पर लेग बाई का सिंगल आया है बल्ले से नहीं है उनके जो हाथ की कोहिनी के बगल में गेंद लगी थी और गेंद लोगाउन की तरफ जरूर गई लेकिन एक रन बल्ले बादों ने पूरा किया चोटिल भी ऐ असला करा कि हो गई है क्योंकि बहुत तेजी के साथ गेंद लगी है और फिलारे यहां पर बल्ले का तो कोई किनारा नजर नहीं आ रहा है तो इसी के साथ इंग्लेंड गुमेंड का स्कोर है चावालिस रन दो विकेट के नुप्षान फिक कमाल का मुकाबला और कमाल का प्रदेस्टन दोस्तों में देखने को बिलता हुआ नजर आने बाला इस मुकाबले के अनदर स्यरी के त् energia's गेंड इस बार बहुत अच्छी गेंड बहुत ही साथ गेंड गिंद बाजी यहां पर छेरी के द्वारा चेरी जानती है कि उनकी बल्ले बाजी में पहना पन है और वो विकेट निकाल सकती है अभी तो उनको एक विकेट मिल चुका है एक और विकेट ले सकती है सांदर गिंद बाजी कर रही है चेरी अगली गेंद स्वर के लिए कतिया चेरी एनना सामना करेंगी बल्ले बाज अग बाता नहीं गोला है क्या एक बड़ा सोट लगा पाएंगी साइबर के लिए सवर की चौथी गेंद और सवर की चौथी गेंद बाड़िया सौट कदमों का प्रियों किया गेंद को स्टेट ड्राइब मार दिया है पीछे फिल्डर मौदू दो रन बल्ले वादों ने पूरा क मकावला बहुत अच्या चल रहा है दोस्ते रहे बात करें स मैच में रुला रहा हैं और देखने बाली बात हो सकती है और किसी ने कि बाजी करने का फ्रेंस लालिया आज इंग्लेंड टीम वेस्टनी की टीम ने और अभी तक फिलाल इंग्लेंड की टीम ने अपना नो दसमला पांच औरों में चैली सरन बना लिये हैं दो विकेट के नुक्सान पर अगली गेंड सोर के लिए कर तयार आखरी गेंड को लेकर ज स्कूर है 47 रन दो विकेट के नुक्सान पर टोज जीता था आज बेस्टनी की बुमेंट टीम ने और टोज जीतने के बाद पहले एक दिवशी मकाबले में पहले के इनबाजी करने का फैसला लिया आज के दिन टोज जीतने के बाद तो टोज जीतने के बाद पहले के इनब समाफ्ती हो गई है और 10-20 की समाफ्ती के बाद इस पोर टीम का 47 रन दो विकट के नक्षान पर आप लोगों से ने विदा नयार हमारे 100 लाइक पूरे गड़ा दीजें और 100 लाइक के साथ आप लोग चैनल को सस्क्राइब भी करें आप लोग चैनल को सस्क्राइब नहीं कर र यह अभी तक दिरे चोड़ी सी साज़ारी पनाप रही हैं और देखने कि अगर यह दोनों बल्ले बाद टिके रहे तो आकिर का इक बड़ा स्कोर बनाने में कामया हो सकती है आज के मुकाबले में अगर हम बात करें सांधार प्रतसन देखने को में सकता है फिलाले सबर की अग लेकिन छटमा ओवर लेकर आई हैं और इस तीके साथ ही देखने कि क्या होने वाला है फिलाले लेगे लिगे तो सोई के लिगा तयार गेंद बाद जाते हुए हैंडी सोई की दूसरी गेंद को लेकर जाएंगे सामने करेंगे निताली शाइवर शाइवर क्या एक बड़ा स लगाया जी हां साइवर ने और गेंद चली गई इस बार लॉग आफ की तरह दो रन बल्ले वाज़ों ने पूरे कर ले एक दो रनों के साथ ही अब इंग्लेंड बुमेंड का स्कूर है उनन चास रन दो बिकित इंक्सान पे 10.12 वर की समापती के बाद तो कहीं न कहीं इस म को लेकर जाती हुए सामने करेंगे 49 साइवर साइवर क्या बड़ा सोड़ लगाएंगे जी नहीं इस बार कात्मों का प्रियोग जरूर क्या साइवर ने बल्ले का मोटा किनारा लेकर गेंड चली गई सौट कावर की तरफ सौट कावर की दाइए और जब तक गेंड को फील तक फिलाले का चीवल्ले बाजी करी है और बारा है और रन कहीन के यहाँ पर देखाज आए पर पचीस गयनों में बार रन बना कर खिल रहे हैं तनमें बिमाउंट और इंगलेंड मूमेन का स्कूर है पचास रन दो विकेट के नुक्सान पे एक अच्छा मुकाबला चल रह रहे है पांच मेंगें हैंरी लेकर जाते हुए सामना करेंगे तनमेंबिमाउंट के लिए तनमेंबिमाउंट जो की 25 गयनों में बारा रन बना कर खिल रही हैं देखते हैं कि क्या एक बड़ा सोड लगाएंगे 24 गैनों में 11 गैनों की साज़दारी तीसरे विकेट के लिए दोना बल्ले बाजों की बीच में हो चुकी है एक सांदार साज़दारी और मैच को जिताने के लिए एक बली साज़दारी की जरूत होती है अगली गैन पर इस बार फिल टॉस गैन और चूप गैन लेकिन एक रंड़ पूरा किया एक रंड़ के साथी संतोष रहना पड़ेगा इंग्लेंड गुमेन का स्कोर एक क्या वन फे दो तो कहीं न कहीं इस मुकाबली के अंदर अगरम बात करें दोस्तों तो मुकाबला बहुत ही साधा तरीके सांगे चल रहा है और एक रोबान चक मैच भी तक हमें दोस्तों देखने को मिलता हुआ नहरा रहा है फिलालेटी सुबर की आखरी गैन को ले करते हां फिर से गैंद बाएँरी जा रहे हैं ऐगल एकली गैं को देखते की क्या होगा फिलालेस बहुत की आखरी गैंद गैंद िहली हवामें और एक और बढ़ी वांड के लिए जो इस बाहर शॉटर प्लेंद गें ती और ईस गैनध को पटकी गैन को बाइन बेजाए चार नोंकि主 बीडियो को लाइक करिया सतर लाइक हमारे होंे वाले हैं सभी लोग एक साथ लाइक करिये सब्सक्राइक जेनल को सब्सक्राइब करना भूली आप सभी का बहुत मुधनवाद अमर्सा लगाता जुड़े रहने के लिए तो ग्यारा ओवर का खेल पूरा और ग्यारा ओवर की समाप्त के बाद स्कोर इंग्लेंड बुमेंड का पच्पन रन दो विकेट के नुक्षान पे तो फिलाल ग्यारा ओवर का खेल पूरा हो चुका है आप लोग वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं वहीं तक हमारे सतर लाइक नहीं वो पाए हैं और अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा तो इसी के साथ ही फिलाल मैं आपको बता दू कि ग्यारा ओवर का खेल पूरा हो चुका है खासी नजर आ रही है उच्छा खासा स्कूर इंग्लेंड ने बनाया लेकिन इस स्कूर के पीछे और बड़ा स्कूर पर च्छपा हुआ है क्या इंग्लेंड की टीम एक बड़ा स्कूर बनाती हुई दोस्तों आज नजर आ सकती है फिलाल की नाजे बताया था तो आप एक बड़ी उम्मीर है क्यों साथ आंगे जा सकते हैं क्योंकि 49 साइवार अभी तक 10 ना कर खेल रही है अगली के लेकर त्यार गेंद बास फेस्टे जाते हुए और देखते कि क्या होने वाला दोस्तों एक साथ वीडियो को लाइक करें सतर लाइक हमारे होने वाले हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो चैनल को सब्सक्राइब करें फिलाल अगली गेंद पर जोड़तार अपील और इसी के साथ ही नोट आउट दे दिया हम पार ने बिल्कुल ऐसा दोगा कि साथ हवा में उगली उठा रहे हैं लेकिन अमपार ने जिसा बताई है कि गेंद लेक्स साइट पर जा रही है तिसलिए आपर नोट आउट दिया गया है अगली गेंद स्वर की लिए का तयार फिर से गेंद बास आते हुए स्वर की दूसरी तनमे की बात करें तो 27 गेंदों में 13 रन बना कर खेल रही है स्वर की अगली गेंद का सामने करेंगी क्या एक बड़ा सोट लगा पाएंगी दीखनी बाली बास हो सकती है ये बारमा ओवर चल रहा है पचास पचास ओवर का खेल है और वंडी मैचस में हम बात करें तो ये बारमा मुकाबला बारमा ओवर खिला जा रहा है फिलाल इसी के साथ ये अगली गेंद इस और के लिका तियार घेंद बास फिस्तर जाते हुए तीसी गेंद को लेकर जाएंगे दूसरी गेंद पर एक सिंगल चुरा लेंगे सिंगल के साथ इसको टीम इंगलेंड बूमेंन पर देखा जाए दोस्तों तो इस वर की तीसी गेंड को लेकर जा रहे हैं कि इन बाद सामना करेंगे वल्यवाजी जो है करते हुए पर देखने को लेकर जा रहे हैं इसे के साथ ही फिलाल अगली गेंड स्वर के लिए करते हैं चौती गेंड को लेकर जा रहे हैं गेंड बाद सामना करेंगे फिलाप सभी का बहुत बधनवाद हमर से लगाता है जुड़े रहने के लिए अगली गेंड सवर के लिए का तियार फिर से फिलेटर जा रहे हैं फिलेटर किस तरीक चैनल को सश्क्राइब नहीं कि लृट एक और देखते के किस नहीं की संद्रिब चैनल को सब्श्राइब नहीं करिये तो इसी के साते ही सभी 5 फिक और大家 इंगल आएगा सिंगल सिंगल के साथी स्कोर टीम का बढ़ता हुआ यहां पर देखा जाए तो आगे चल रहा है इसी के साथ देखा जाए तो इस मकावले के अंदर जो है एक बड़ी अपरदेसर में देखने को मिलेगा फिलाल आकरी गैन पर कोई रन नहीं ऑवर की समापती 12 बाद स्कोर टीम का फिलाल 56 बारा उवर की समापती के बाद स्कोर इंग्लेंड बूमेंड का 56 दू विकेट के रक्सान पर टॉस जीतने के बाद आज बेस्ट निस की तीम के पहले गिंद बाजी करने का फैस्ट भाल लिया और बेस्ट नीज बूमेंड की टीम ने गिंद गुमेंड की जो टीम है वो कहीने का एक बड़ीया काम दोस्तों आज करती हुई नजर आने वाली है तो फिलाल बारा अवर की सब्सक्राइब लेकर मैच को देखने को मिलेगा और अगली गैंस्वर की फिलाल तेरी मौवर की सुरुआत होने जा रही है तेरी मौवर की पहली गैंड को लेकर तियार गैंस्वर जा रहे है और तेरी मौवर की पहली गैंड का सामने करेंगी बल्लेबास तीक अजायतों आपर तन में विमाउंट टिमा विमाउंट की बात के तो विमाउंट भी एक अच्छी बल्ले बाजी और एक बड़ी अपरदस दोस्तों करते हुए इन नजर आएंगी इसी किस्ती अगर हम बात करें से मुकाबले के अंदर तो बारा ओवर का फेल पूरा हो गया है और बारा ओवर की समापती के बाद एक बार फिर से हम आपको बता दे स्कोर टीम का 58 दो विकेट के नुकसान पे तेरी में उबर की शुरुबात हो चुगी है तेरी में उबर की पहली गेंट पर एक सिंगल और मिलेगा सिंगल की साथ इसको टीम का हो गया है इंगलेंड का फिलहाल देखा जाए तो छपपन से सीधा अंठावन से सीधा उन्षट रन दो विकेट के नुक्सा आते है अगले गेंट इस वर की ले करते है यार गेंट बासफे से जाते हुए इस वर की अगले गेंट जो की तेरी में उबर की दूसरी गेंट को लेकर जा रही है हेली क्रिस्टन मैथ्यूस आ गए है और मैथ्यूस की अगले गेंट का सामने करेंगे बल्लेबास निताली साइवर अ अभी भी इंग्लेंड का स्कूर है 69 रन दो विकेट के नुकसान पर तो टॉस जीता था आज इंग्लेंड पर वेस्टनीज बूमेन ने और पहले टॉस जीतने के बाद पहले गिंद बाद जी करने का जो फैसला है वो आज के दिन लिया है और ये फैसला कितना सही सावित होग इंग्लेंड वुमेन का स्कूर साथ हो गया है अब दो विकेट के नुक्षान पर बारा दसंदों तीन ओवर की समापती के बाद चोथी गेंड को लेकर तयार हेली जा रही है हेली मैथ्यूस की चोथी गेंड सामना करेंगी बल्लेबास तन में बेमाउंट 16 रन मना कर खेल नहीं है क्या विकेट मिलेगा यहां पर यहां फिर बड़ा सौट लगेगा बड़ा सौट लगाया इस बार गैप में खेला है लांग लेक की तरफ जा रही है दो रन मनले बादोंने पूरे करें तीसर रन भी पूरा कर लिया बॉन्डरी भी चेक करे जाएगी क्योंकि बिल लेगा विकेट के नुक्षान पर यहां पांच मिगेट को लेकर सामने करेंगे बलबाद नितारी साइवर साइवर ने इस गयांद को हलके हाथो से खेला आया इस बार गैन जा रही है इस बार पॉइंट की तरफ एक रन बलेवादों ने पूरा किया और एक एक रन के साथी स्कुरिंग लेंड बुमेंड का 64 रन दो विकेट के रुक्षान पे दोस्तो आप लोग अरभी तक 70 लाइक हमारे नहीं पूरे हुए ये तो गजब की बात है लाइक नहीं कर रहे हैं ये क्यों आपको लग रहा है कि आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं और चैनल को भी सस्क्राइब करीएगा अगर आपके चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है अगली गैन स्वर की आखरी गैन को लेकर त्यार हिली जा रहे हैं और हिली की स्वर की आखरी गैन का सामना करेंगी बल्बास तन में विवाउंड जोने 33 के अंदों में 20 रनों की पारी खेली है तो इसी के साथ ही आखरी गेंट पर एक सिंगल के साथ ही स्कोरेटीम इंगलेंड बुमेंड का 63 से 65 रन हो गया है दो विकेट के रिक्सान पे 13 ओवर की समाप्ती के बाद अब यहां से देखा जाए तो दोस्तों अभी तक बहुत ओवर बाकी है अभी तो 13 ओवर ही खेल समाप्त हुआ है उसके बाद देखा जाए तो अभी ओवर का खेल बाकी है और देखने वाली बादों किस तरह की मकाबला है वह में देखने को मिलेगा फिलाल सी के साथ 11 ओर की सुरुवाट है तेरा ओर का खेल दोस्तों पूरा हो चुका है अब देखते किस तरी किस समयच को लेकर जाएंगे फिलाल सी के साथ 14 ओर की पहले गेंड को लेकर ते यार गेंड बाद आते हुए सामने करेंगी बहले बाद है अपने इताली साइवर साइवर निकीस गयंदों में 13 ओर बना कर खेल रही है देखते किस तरी किस समयच को लेकर जाएंगे साइवर की बात करें तो उन्होंने अभी तक फिलाल एक च्छका अभी तक च्छका नहीं लगाया है और उससे पहले बड़ी हैं में देखने को मिलता हुआ नजर आने वाला है फिलाल इसवर की पहली गेंद इस बार बड़ा सौट लगाया है और बड़ा सौट लगेगा तो च्छका मिलेगा जी आफीप फिलेचर की पहली गेंद पर ही सांधार बांडरी आती हुई इस बार चूके नही है लिए और बलेवाज इस बार ड्राइब करने में सफल रहे लेकिन इस वर की दूसरी गेंद पर एक रन और मिलेगा एक रन के साथ इसको टीम इंग्लेंड का हो गया है सतर रन दो विक्ट क्षान पे तीरा दसम्दा दो वर की समापती के बाद अगली गेंद सुरकी लिए करते यार फिर से गेंद बाद जाते हुए फलेचर सामना करेंगी वर लिबाज निताली साइवर साइवर 21 गेंदो में 13 नमना कर खेल रही हैं और देखते किस लेगे समयच को लेकर जाने वाले हैं फिलाल साइवर अगली गेंद का सामना कर निकलत तयार क्या यहाँ पर एक यहीं से मौदू थे दो रन से जाना नहीं मिलेंगे एसा लगा था कि चार रन हुगे लेकिन टाइमिंग अच्छी नहीं थी दो रन पूरे करें वर लिबाज उने अगली गेंद से लेकर तयार गेंद बाद समुस्दा जा रहे हैं और सामना करेंगे वर लिबाज अगली ग लगाता रंकों से लगाई जा रही है दोनों ही तरफ से और रन नहीं बन रहे हैं टीम्स के लिए फिलालिसी के साथी 72 को टीम का दो विकेट के नुक्षान पे तीरा दसम्ड़ चार आवर की समापती की बात पांच मिगेंद को ले करते हैं गेंद बास फिसे जा रहे हैं अफ करी गेंद अच्छी गेंद ती ओवर की समापती सी के साथी और ख्री डॉट बॉल के साथी 14 ओवर का खेल पूरा 72 पर दो हैंगलेंड बूमें तो एक अच्छा मैच और एक कमाल की बल्ले बाजी देखने को मिल गए इस मकाबले के अंदर ड्रिंक्स ब्रेक ले ले लिया ग तो फिलहाल ड्रिंक्स ब्रेक लिया गया है आज के मकाबले के अंदर दोस्तों मकाबला रोमान चेक चल रहा है भारत और वेस्टनीस की बीच के बीच में ये बड़ा मकाबला है और वेस्टनीस की टीम और इंग्लेंड की बीच में ये पहला ओडिया ये मकाबला खिला जा जाएं चाहएँ चाहबर इस मुकावले के अंदर फिलाल तो जिता था वेसिडीस की टीम ने पहले गेंद Bाघ करने का फैसल लिया था पंद्री में की वबर की सुर्वात नहीं जा रही है पंद्री में अवर की पहली गेंद Bाघ करते हैं पहले के पहली जी गेंद Hoon Lid तो ड्रिंक्स की ट्रॉली जो है वो दोस्तों यापर कहने के मैदान से बाहर जा रही है और फिलाल ड्रिंक्स जो है वो यहाँ पर नजर आ रही है से मुकावले के अंदर इंग्लेंड बूमेन की टीम अभी तक फिलाल एक अच्छी पकड़ बना चुकी है चौदा ओवर में अभी तक बहातर रन इंग्लेंड बूमेन ने बना लिए हैं और फिलाल अगर हम बात करें तो इस मुकावले के अंदर जो है एक सांदर मैच में देखने को मिलता हुआ नजर आने वाला है तो ड्रिंक्स ब्रेक ले लिया गया है जैसे कि आपको बता है कि ड्रिंक्स ब्रेक के समय फिलाल देखा जाए तो यहाँ पर मुकावला भी चलता हुआ नजर आने वाला है और देखते किसे किसे जो मुकाबला है वो हमें दोस्तों देखने को मिलेगा तो दोस्तों चोदो ओवर का खेल पूरा हो चुका है और चोदो ओवर की समापति की बाद 72 एसकोर इंग्लेंड वुमेन का दो विकेट के नुक्सान पे एक अच्छा मुकाबला और एक अच्छा मैं अच्छा मैं दोस्तों देखने को मिल रहा है जहाँ पर अभी तक देखा जाए तो इंग्लेंड वुमेन्स की टीम ने 72 बना ली हैं दो विकेट के नुक्सान पे कि इनिक्स ब्रेक शमाजंगों ड्रिक्स ब्रेक याँ पर चल रहा है ड्रिंक्स ब्रेक के बाद कि शलार्सी के साथी 72 पर्दों इंग्लेंड वुमेन्स चब्दों वर की समाप्ति के बाद भुमेड़ के का बाद कि बाद झाल झाल पहली गेंट फलाइल देखा जा यहाँ पर जा रहा है फिर से केंट बाज और यहाँ पर विक्ट ले पाएंगे दिखने वाली बाज़ और एक रोबान चेकता से हाँगे दूस्त चलता हुआ अगली गेंट पर एक सिंगल चुरा लेंगे सिंगल के साथ इसको टीम का बढ़ है और टीम में इंग्लेंड का स्कूर गया तेतर दो विक्ट के रुफ्टान पे टोज जितने के बाद आज पहले के इन बाजी करने का वेस्ट नीज ने फैसल लिया तीसरी गेंड को लेकर तयार है रही ली किस्टन जा रही है ली के अगली गेंड का सामने करेंगी वहले वा का नहीं स्कूर अभी रुकाओं इंग्लेंड मुमेंड का तेहितर रहन दोवे किस्टान पे चौतिकन को लेकर तेयार हेली क्रिस्टन मैथ्यू जा रही है चौतिकन का सामने करते इस बार बड़ा सोड़ लगाने का प्यास बल्ले का निचला कर गएंड गई वहाँ पर एक पांच मी गएंड लेकर तेयार गेंड बाद हेली क्रिस्टन मैथ्यू जा रही है इस बार बेमाउंट नेज गएंड को खिला है रन नहीं मिलेगा तो रन लगाता रुके हुए हैं और स्कूर लगाता रहा है पर रुका हुआ हुआ है टीम का 74 रन दो विकिट के नुक्सान पे दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक करिए सो लाइक तक हमें जली जली पहुचा दीजिए क्योंकि हमारे सो लाइक बस होने वाले हैं और 27 लाइक और अभी बाकी हैं फिलाल अगली गेंड इस वर के लिए करते है यार गेंड बाद जा रहे हैं अगली गेंड का सामन अगला दोस्तों में देखने को मिलेगा पंदरा अवर की समाथी के बाद मादर तीन रहना इस वर में आए हैं पंदरा अवर के बाद 75 पर्दू है सको टीम इंग्लेंड बूमेंड का निश्चित रूफ से 75 निसको टीम का दो विक्रिट सांट पे 15 अवर की समाथी के बाद हो चुका इसको टीम इस मुकाबले में और कहीं कहीं कमाल कप्रत संदेखने को मिलता हुआ नजर अने वरा है तो 15 अवर का खेल पूरा हो चुका है जो भी दोस आमारे से देरी से जोड़े मैं आप सभी को बता दो कि आज के मुकावले में टॉस इथा बेस्टनिस की टीम ने पहले गेंड बाद ही करने का फैसला लिया बेस्टनिस की टीम ने बालिंग करने का फैसला है वो लिया था और अभी तक फिलाद देखा दाया तो शुरुआती दोर में विकेट मिले लेकिन अभी हाँ पर जो है साज़दारी जो चल रही है अगली गेंड इस बार बढ़ी असोट खेल दिया इस बार गेंड मौंडरी के बाहर चार अनों के लिए कमाल का सोट इस बार देखने को बिला है गेंड चली के इसी दी बाउंडरी के बाहर चार अनों के लिए दंदना आते हुई बहुत ही सांदर चौका आता हुआ टीम स्कोर हो गया इसी के साथ ही 79 फर 2 80 ही रण बनानी है टीम ने स्कोर हो गया दो विकट के आनोंक्षान पर पागली गेंड स्वर के लिका दीयार दूसरी गेंड को लेकर जाने वाली है श्वर क gliəंड पहली गेंड पर स्वागत कर दिया है वल्ले बास चिमा वेंड बांट नहीं वल्ले बास यहाँ पर और पहली गेंट को ठाकर मारा है गेंट चली कि दन दन आती हुई बॉंडरी के बाहर चार रणों के लिए तो फिलाल इस वर की दूसरी गेंट को लेका तयार आप फिलेशर जा रही है इस बार हबामे गेंट उची चली गई है फिल्डर नहीं पहुंच पाएंगे और दो रन पूरे बल्लेवाजों ने पूरे किये कोसिस करना तो कैश पकड़ सकते थे लेकिन उस कैश को पकड़ने मैंना काम नहीं बल्लेवाज फिल्डर इसी के साथ ही फिलाल अगर हम बाद करेंस मुकाबले के अंदर तो यह मुकाबला रोमान सेकता सांगे जा रहा है इसकोर इंगलेंड मुमेन का क्यासी रन दो विकेट के सान पे कमाल के प्रदसनों एक कमाल की परफॉरमिंस देखने को मिलती हुई नजर आने वाली है अगले गैनस तुबर के लेकर तयार फिर से फिलेचर जा रहे हैं इस बार अच्छी गेन इस बार बढ़िया गेन ती रन नहीं मिलेगा इसकोर इंगलेंड इंगलेंड के अंदर दो विकेट के अनुफसान पे तो दोस्तो चबीस मौबर चल रहा है फिला अच्छमा जंगर सूल मौबर चल रहा है पंदा देसम्दा तीन ओवर की समावती के वास्कोर टीम के कैसी रन दो विकेट के नुफसान पे एगलेंड सुरी के लिए कर चाहते हुए हाफी फुसान जा रहे है सामने करेंगे बल्ले बाज जै फिलार सुरी की चौती गेंड अच्छी गेंटी कोई रहन नहीं आता हुआ और अगली गेंपर यहाँ पर बड़ी जटका यहाँ पर लगते हुए इतन में बेमाउंट आउट जी हाँ दोस्तों फिलेचर ने आखिरकार अपने ओवर में पांच मीं गेंट पर बिगिर ले लिए है पहली गेंट पर चौकाल लेकिन भाईया दूसरी गेंट पर था मौका बल्ले बाज को आउट करने का उसरी के साथ ही यहाँ पर बल्ले बाज आउट होगे इंग्लेंड बुमेंस का स्कूर इतिक्यासी रन तीम बिकेट के नक्सान पर एक और जटका टीम को लगता हुआ इंग्लेंड के लिए और इंग्लेंड फूमेंस टीमेंक लिए आपने अपर देखा आ जाए तो मुस्कलो में आती हुने बास जा रहे है आखरी के इन्गेंग्ले बास आ है अपनो नहाँ बास आ जा चुक estimates मैं को बताद हूँ कि मैस मुका पर में रोमांचिक मुकाब्दा देखने को मिला है आगर हम बात करें तो नए वल्लिवाज आ चुकी है कप्तान हेदर नाइट इंग्लेंड की कप्तान आ चुकी है बल्लिवाजी करने के लिए और अब देखते हैं कप्तान किस तरीके से फारी खेलती है क्योंकि बल्लिवाजी में गहराई है इंग्लेंड टीम में और वही निज़र आ रहा है कप्तान जो है वो यहां पर आज नमर च्छे पे नमर पांच पे वल्ले बाजी करने आए हैं फिलाला अक्ली गेंड को ले करते हैं फिर से फलेचर जाते हुए इस सामरा करेंगे वल्ले बाज हैदर नाइड नाइड जो कि अभी तक फिलाल खाता नहीं कोल पाए हैं और टीम का स्कूर है क्यासी रन तीन विक इंस्टान पे इस वर की अग्ली गेंड करने करते हैं और गेंड बाज जाने इस वर की आखरी गेंड अच्छी गेंड ती दो रन बले बाजने पूरे के दो रनों के साथ ही ओवर की समापती हो चुकिए सोना ओर की समापती वाया तेरासी पर तीन है स्कूर्टी में इंग्लेंड मुमेंस का टोजी दितिंके बाद पहले गेंड बादी करने का फ्रसला लिया आज है मैस्टिनिस की टीम ने और अभी तक फिलाल अच्छा काम बेस्टिनिस की कप्तान और उनकी बाजने करके दिख मैस्जाने वाले ख़र के लिक्रत लगते हैं एक पर सप्राइब आगले गैन Tabii में और की पहली करें करेंगी बलभाश निक निखने बेस वालिए कि निखिए पंदर के पढ़े कर माइब की वहाँ आहिले पर मेंट नौता तारी को खळला दाएगा गेंग्लेंड परужा अगली अक्रの पर देखा जाए तो बल्लेबाद आउट हो रहे हैं यह थोड़ी सी परेसानी जो है वह दूस्तों न्यूजिलेंड को ने दर आ रही है क्योंकि आप यहां पर अगर आप सेट बल्लेबाद आउट होते हैं तो परेसानी दोस्ते आप पर नजर आने वाली है बल्ला आप सबीका बहुत मस्वागत है हमार से लगातार जो ले रहे हैं एस मकाबले के अंदर फिलाल सी के साथ ही अगली गैन सोर के लिकरते हैं अर गेंद बाद जा रही है अगली गैन हेली किस्टिन मैथ्यूस क्या एक बड़ा सोड लगा पाएंगी देखने बाली बात हो हुएं क्या एक बड़ा सोड लगा पाएंगी देखने वाली बात होगी इस वार गैन को खेला है एक रन के लिए एक रन के साथ इसको टीम का छासी रन हो चुका है तीन बिकिट के नकसान पे 16.13 ओवर की समापती के बाद तो 16.13 ओवर के बाद सको टीम का है छासी रन तीन ओबर चल रहा है और देखते हैं मैच किसने की सांगे चलने वाला है फिलाल इक बड़ी है मुकाबला एक अच्छा मैच और एक जबर्दस पर दसन दोस्ता में देखने को मिलता हुआ नजर आ रहा है अगली गैंद स्वर की चौती गैंद अच्छी गैंद तीस बार गैंद को खेला है सीधा फिलर के हाथ में गैंद गई रन लेने का कोई मौका नहीं स्कोर अभी रुकाओ इंग्लेंड का च्छासी रन तीन विक्ट के नक्षान पे फिला हल दोस्तों मैं आपको बता दूग के स्कोर टीम इंग्लेंड बुमेंड का च्छासी रन हो गया है तीन विक्ट की पर से पहले जो गैंद गिरी है इसका रन कोई दिक्केत नहीं गवर की समापती हो गई है 16.05 और की समापती के बाद पिक्यासी रन दो विक्ट के नक्षान पे अगली गैंद पर कोई रन नहीं ओवर की समापती मातर तीन रन आए इस ओवर में और सी के साथी 27 ओवर का खेल पूरा हो चुका है 17 ओवर की समापती के बाद इंगलेंड बूबन का स्कूरे छासी रन तीन विक्ट के नक्षान पे 18 में ओवर की सुरुआत होने दा रही है और 18 में ओवर की पहली गैंद को लेकर तेयार गैंद वास सामना करेंगे बलवास शाइवर जिनोंने 29 ओवर में 18 ओवर बनाए हैं इस मकाबले में तो फिलाल अठार में उबर की शुरूबात सामना करेंगे बल्लिबास ने तालिश शाइवर उन्तीज गैदों में अठारा बना कर केल रहे हैं अगली गैंद को आपर किस तरीके से मैच को लेकर जाएंगे यह देखने वाली बात हो सकती है फिलाल इस तरीके से मैच को लेकर मिलेगा देखिए अगर हम बात करें से मुकाबले में आ तो देखे रंटो बनेंगे लेकिन कहीं कहीं ने कहीं देखा जाए तो बड़ी हा सकूर अभी तक इंगलेंड की टीम ने जरा रही है बनाती हुए इंगलेंड बुमेंस की टीम ने च्छासी अन बना लिए हैं तीन बड़ी है काम देखने को मिलेगा फिला अगली गैंस लेकर त्यार आठमी ओवर की पहली गैन अच्छी गैन थी इस बार इस गैन को खेला है एक रंड के लिए एक रंड के साथ इसको टीम का होगए इंगलेंड बुमेंड का फिलाग सथासी रं तीन विकेट के नुक्षान पर अगराम बात करें हैं पर मकाबले में तो मुकाबला जो बैदे कि रिख रहा है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अठारम अबर चल रहा है 17.9 अबर की समापती के बास को टीम इंगलेंड बूमेंड कठासी रन तीन विगर इस्टार पे अगली इंसवर के लेकर तियार गेंद बास फलेचर जा रहे हैं और टीम कई 18 अबर लेकर आए हैं फिलाल नित्याली साइवर के लिए साइवर जो कि 30 गेंदों में 19 रन बना कर खेल रहे हैं अच्छी खासी बल्लेवाजी कर सकती है साइवर लगाता ने का तुम इस वास के साथ यहां पर बढ़ी बल्लेवाजी का प्रदसन कर सकती है आखरी गेंदों महा झाती हुए और अग्ली गेंदsi खेल की लिए करती है आग्ली गेंदों में 16 पर अच्छी गेंदों गेंदों बल्लेवाज के लाजाया के लिए का तयार पड़िया सोट इस बार खेला है एक रंड पूरा कर लेंगे और एक रंड के साथ ही स्कोर इंग्लेंड वुमेंस बंगला इंग्लेंड वुमेंस की तरफ से देखा जाया पर इंग्लेंड वुमेंस की तरी में फिलाल देखा जायता हो गया स्कोर इसी के साथ दिखने वाली बात हो सकती है किस तरी किस मुकावला अंगे लिए कर जाएंगे आखरी गेंद पर फिलाल दिखा जाएंगे तो क्या बड़ा सोड लगा पाएंगे देखने वाली बात होगी आखरी गेंद सोर के लिए करते हैं गेंद बास फिर से जाते हुए साम ना करेंगे यहां पर नाइव जोने च्छे गेंदों में चार औरों की अभी तक पारी खेली है अच्छी वल्ले बादी करके दिखा रहे हैं इस मकावले के अंदर अगली गैंसवर के लिए करते हैं आक्री गैंड पर एक रहना मिलेगा ओवर किस्तमापती आट ओवर किस्तमापती कि है फ़र हम बात करें हूं किया बड़ा सवार देखने को मिलेगा इस भर मैं फ्ले आलेस वर कि अगली गैंड आक्ली गैंड जो कि उन्नीस ओवर की शुरुआत होने जा रही है दो सुनीस ओवर की पहले गैंड को लेकर यह गैंड बात जा रहे हैं सामना करेंगे बहले अठारा होवर की समाथती के बाद नब बहस को टीम इंग्लेंड भुमेंड का तीन बिकटिक निफसान पे अगली गैंसवाई के लिए करते हैं गैंद बाद अभी फ्रेज आपर देकर जाते हुए सामना करेंगे बहले बाद नाइट जो 97 गैंदों में पांच रन बना कर खेल रही है और मैंपन निकोला साइवर की बात जाने के साइवर दस गैंदों में ग्यारान वा कहे फिलाल चौदी मोबर की शुरुआत हो चुकी है चौदी मोबर की पहली गैंद लेकर तयार हेली क्रिश्चन आई हैं गैंद बादी के लिए हैली लगातार मैथ्यूस अपने ए सिंगल और मिलेंगा सिंगल के साथी स्कोर होगा है न्यूजी लेन का फिला इंगलेन का एकन वरन तीन विक्टि सान पे जोग जितने के बाद वρन लाजी कर रहेंगे अगली गैंट स्वर के लिए करते हैं अगली गैंट पर फिलल कोई रन नहीं आथा दूसरी गैंट पर इक सिंगल चुराया है इस मुकाबले के अंदर फिलाल लेकर देखने को मैंने मिला नहीं है इसी के साथ ही अगली गेंद असरे के लिए करते हार गेंद बात जा रहे हैं चोती गेंद को लेकर जाएंगे सामना करने के त्यार है बले बाज अगली गेंद का अब जो अजय को लेका त्यार मैथ्यू एली जा रहे हैं मैथ्यो के शेट जा रहे हैं इसी के साथ ही चोटी के इस बाहर बढ़िया सौट के ज़िए इस बाहर गेंदार यह बाहर चार नो के लिए कमाल का सौट और एक अच्छास ओड़ यह वर मैं देखने को मिला गेंद गुवेन का तेरा नमरन तीन विकेटिंग्सान पे 18.4 ओवर के बाद अधरा दस्वार चार ओवर की समाथ की वास को टीम का तेरा नमरन ने अगली गैसर के लिए करते यार मापर महदी की बाद के तो महदी हसन अमराज अगली गैंड को लेकर जाते हुए सवर की पांच मिंगेंड वेक बाफर से बड़ी अस्वार केला है गेम जा रही है दो रनों के लिए लॉगाउन की तरह बल्ले वादों ने दो रनों के साथ ये निवजिरन का स्कूर एक सो दो रनों है फिलाल इंगलेंड का स्कूर शमाचाँ गया रहा है तीन डिकेटिंग उस्थां पे उननीसमा ओवर चल रहा है टौट जीतने के बाद पहले के इंदबादी करने का फैसल लिया था बहुत बहुत धन्यवाद हो साथ सब्सक्राइब का मारसल लगाता जुड़े रहने के लिए अगली गैसर के लिए करता है और आखरी गैंद को लेकर जा रहे हैं खेली मैथ्यू सा हमने करेंगी वलिबास निताली शाइवर इस बार अच्छी गैंद तीस बार एक उनके साथ इसको टीम नीडिलन का हो गया है फिलाल अगली गैंद पर एक सिंगल और मिलेगा और सिंगल के साथ ही ओवर की समापती उनीस ओवर का खेल पूरा हो गया है च्छानवर रन बनाए हैं टीम अभी तक देखा जा अफगानस्तान ने यार क्याप और रांगर इंग इंगलेंड की टीम ने अभी तक देखा जा चानवर रन बना लिए हैं तीन विकट के नौसान पर तो 19 ओवर की बाद 96 पर तीन असको टीम का और जीद जो मैच है दोस्तों वागे कि और जा रहा है च्छानवर रन बना लिए टीम इंगलेंड बुमेंड ने तीन विक निस पे 19 ओवर की समाप्ती के बाद अगली गयंट के लिए करता है यार 20 में वर की पहली गयंट अच्छी गयंट इस बार यूरकल लेंट की डिलिवरी थी बल्लेबाद इस गयंट को कहीं खेलने चाहते थे और कहीं यापर दूसरी गयंट को लेकरते है यार गयंट बास फेसर जाते हुए अगली गयंट को लेकर जाएंगे सामने करेंगे बल्लेबाद 49 शाईवर साईवर ने 49 गयंटो में 25 रुबना कर खेल रही है क्या एक बड़ा सोड देखने को मेलेगा इस ओवर में देखने वाली बात हो सकती ह फिलाल अगली गयंट को लेकर तयार फिलेचर जा रहे हैं फिलेचर जो कि अपना पांचमा ओवर डाल रहे हैं टीम का अगली गयंट पर देखता है पसिमा ही ओवर होगा अगली गयंट पर एक सिंगल और मिलेगा और सी के साथ इसको टीम का हो गया है संतांवरंण टीन विकिट के रिक्सार पे इंगलेंट बूमेंस का टौ। जीतने के बाद पर फ्रेस की टीमहर और अगली के इंसवर कि लिए करते है। बैज तरह का लेकर देखने को फोिरता है यूज outta ऴालिक है इस बार बॉडबा लकुर लगाने लेकर चाहले तहीं यूंज पूरा किया और एकन के साथ इसको टीम इंगलिन्ड मूववेंट का ठान वरár तीन विके норм cafeter here के साथ इदे काम होने वाला नहीं है सिंगल सिंगल के साथ अगर हम बात करें तो एक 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 क्रन के साथ कोई दिक्ysis की बात होने वाली नहीं है टीम्स के लिए फिलाल 19.05 अबर किसमापती के बाद 99 पर तीन है स्कोर इंग्लेंड बुवेंड का एक बहतरीन मुकाबला और एक जबरदस मैंच हमें देश तो देखनी को मिल रहा है इस मुकाबले के अंदर अगली गैन स्वर की आखरी गैन को लेका तयार बढ़िया गैन थी अंदर आती गैन को सीड़े वल्ले से खेला गैन जा रही है इस बार मेंडॉन की तरफ फिलरस के पीछे बाग रहे हैं नाई हो गई है गैन एक रण पूरा किया दूसर रण भी पूरा किया इंग्लेंड और बीस ओवर की समापती के बाद इंग्लेंड वुमेंस सौरन बना लिए पूरे तीन विक्ट के नुक्सान पर यहां से तीस ओवर का खेल भी बाकी है और इन तीस ओवर में कितना स्कोर इंग्लेंड टीम बनाएगी यह वह आने वाला समय बताएगा बहुत बहुत बुरा हो गया है और बीच ओवर की समापती के वास को टीम इंग्लेंड का 76 एरन तीनीन विक्ट के नुक्सान पर झायों और लोगों को क्या लगता है कौन सी तीम जीते की? और आप लोगर आ लाइक का बढ़र दिए, तो लाइक हमारे होने वाले हैं 21 लाइक हमारे जो हैं दोस्ते हैं आपर और बाकी हैं सो लाइक होने के लिए तो लाइक वरन दबा दीजिए और हमारे सब लगाता जुड़े रहेगा इसी के साथ ही फिलाल 20 में उबर की शुबात होने दा रही है 21 में 鬼 के पहली गिन का सामना करेंगे बल्यवास है फिलाल 20 में ओर की शुबात होने दा रही है 21 में उबर सेकेरा सल्मान है! सिल्मा की सकेरा सिल्मान की गिनबाजी में बहली गिन अच्छी गें 30 बार ऑपरस्न Ố्वार बाहर इंग्लेंड की बॉल बल्लेवास कट करना चाहते थे लेकिन गैनन के बल्ले के बिल्कुल करीब से होती ही चली गई है कोई रन अगले गैन स्वर की लेकर तयार गैन बाज जा रहे हैं और अगले गैन अगले गैन स्वर की लेकर तयार गैन बाज जा रहे हैं और अगले गैन अगले गैन स्वर की लेकर तयार एक रूर मिला था दूसरी गैन पर अगले गैन तीसी गैन पर क्या एक बेड़ास ओर लगा पा तो दूसें इंग्लेंड की टीम की बात कर रहे हैं हम इंग्लेंड इसमें अभी तक फिलाल 202 रण बना लिये हैं और तीन बिगट गवाए हैं इकश्म बाट चल रहा है अगली के अगली के लिए करते हैर सकीरा सिल्मान आये हैं कि इन बाजी के लिए सामने करेंगे अगली इनका हैदर नाइड जो की तीरा गेदों में अभी तक हैदर नाइड ने तीरा गेदों में नोरन बनाये हैं सिल्ल अगली अगली गेदों के लिए करते हैं यार गेद बाज़ आ रहे हैं सिल्ल की पहली अगली गेदों पर एक सिंगल और मिलेगा सिंगल सिंगल के साथ ही स्कोर टीम इंग्लिन बुमेंड का सिक्स तुटीर रन हो गया है तीन बिकिट के नुशान पर हंड्रें 3,4,3 21 झाल झाल छोका लगाया है वल्यवाज ने जीः आपको बाता हैं इस बार बढ़ा चोका इस बार में देखने को बिलता हुआ हुआ है उस चारों के साथ ही जो स्कुर डीम का फ़ला हो गया है टीम इंग्लेंट बूबिन का 107 रन तीन विक्ट दिकसान पर और वहीँ पर हैदर नाइट अभी तक दिखा जाये तो पंदरा गैनों में 10 छान गैनों में 10 साधी लिगेंद के सामने करते हैं उस वर अगले गैन पर एक चौकर आ आता है ओबर किसमापती 21 ओबर किसमापती की बाद107 एसको टीम का तीन विकट के निकसान पे तो 21 सोबर का खेल पूरा हो गया है और 21 सोबर की समापती के बाद 107 रन बना लिए टीम ने तीन विक्ट के नुक्सान पर फिलहाल दोस्तों मैं आपको आदों की 21 सोबर का खेल समापन हो गया है और आप क्या दोस्तों मैं आपको बता दो कि 22 में ओवर की सुबात हो गई है और 22 में ओवर की अगली गैन का सामना करेंगे वल्यवाज आपने ताली स्राइवर जो की अपने यार्ज सदक के करीब जा रहे हैं 18 रन दूर है अगली गैन सोबर की लेकर जाते हुए तीसी गैन को लेकर जा रहे हैं इस बार बड़ा सोड लगा दिया है गैन को एक्स्टे कावर की तरफ चार रनों के लिए इस बार स्राइवर ने चोका लगाया है और चोके के साथ इसको टीम इंगलेंड बूमें का 112 पर पहुंचा दिया है अब तीन बिकट के नक्सान पे 21.03 ओवर की समाप्ति की बाद 22 में ओवर की अगली गैनसुर के लिए करते हैं फरसे के इंद बस फलेचर जा रहे हैं सामना करेंगे अपर निताली साइवर जनों ने प्यतालिस गैनों में 36 रनों की पारी खेली है इस मकाबले में अभी तक अच्छी वल्ले बाजी और एक बड़ी अपरदसन बड़ी है वल्ले बाजी हमें देखने को मिली है मुकाबले के अंदर चौछी के इंद को लेका तियार इस वह की चौछी के इंद मन कोई रहने मिलेगा फिला लगली गेंद सोई के लिए करती है गेंद बाज इस बाहर पंच कर दिया है इस गेंद को गेंद बॉंडरी के बाहर चली गई है चार अनों के लिए बहुत ही सुन्दर चौका इस बार अच्छा सौट गेंद चली गई बॉंडरी के बाहर चार रनों के लिए एच्छ चौके के साथ ही स्कोर्टीम का हो गया है इंग्लेंड बुमेन का 116 रन तीन बिक्ट के नुक्षान पे तो कमाल की बल्लेवाजी करती हुई निरारी इन तालिस शाइबर 40 रन बना कर खिल रही है से तालिस गयदों में अच्छ परदसान अभी तक हमें देखने को मिल रहा है इस मकाबले में कमाल की बल्लेवाजी और कमाल की बल्लेवाजी और इंग्ली गैस वे के लिए करते यार फिर से फिलेचर जा रही है सामने करेंगे आपर हैदर नाइट कप्तान टीम इंडिया की वुमेंस करके टीम कप्तान ग्यारा बना कर खिल रही है सूला गेदों में आखरी गेंट पर एक और सिंगल के साथ ओवर की समापती तो ओवर की समापती के बाद इसको टीम इंगलेंड वुमेंड का एक से सतरा रण बना है लेकर तीन विकेट फिलाला के लिए गैसर के लिए करता है आरतीसमेंड वर की सुछात है आप पर देखे किया होने वाला किस तरी किस जिवा है मुकाबला में देखने को में लगा बहुत बदने बाद आप समी का मरसा लगाता है जुले रहने के साथ 22 ओवर का खेल पूरा हो गया है और 22 ओवर की सिमापती के बाद इंग्लेंड वुमें ने 117 रन बना ली है तीन विकेट के नुक्षान पर आपने दोस्तों आप वीडियो को लाइक ने के तो लाइक करिए हमारे 20 लाइक दूर हैं हमारे 100 लाइक होने वाले हैं जली जली लाइक बटन दबा देजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए फिलाल 22 ओवर की सिमापती के बाद इसको टीम के 17 रन तीन बिकेट के नुक्षान पर बाइस ओवर की खेल के बाद है फिलाल लेकम बात कर दो इतने युवार होने वाले हैं आप लोगा बहुत बहुत स्वागा थे हमारे साल लागातार जोड़े रहने के लिए और उमीद करते कि बड़ी है मुकाबला में फिलाल अगली गैंट पर कोई रन लेने का मुका नहीं था अगली गैंट पर कोई रन नहीं लिए आ गया इसको टीम अभी रुका हुआ है इंगले बूमेंस का अभी अगर हम बात करें फिलाल एक से सत्रा नहीं सको टीम का तीन विकटें रुक्षान पर बाइज असमलाव एक ओवर की समाप्ती के बाद तो बाइज असमलाव एक ओवर का खेल पूरा हो चुका है और अभी तक अच्छा मकाबला भी तक हमें दोस्तों देखने को मिलेगा कमान की बल्लेबाजी कमान का प्रदसन इस मैच में देखने को मिलता हुआ हमें नहाँ आज़र आरा है इस मैच के अंदर फिलहाब लग लिगए इस्वर के लिए का त्यार गेंगा जा रहे हैं इस्वर की दूस्री गेंप को लिकर जाएंगे तीन विकेट के रिक्सान पे 22 अभर किसमापती के बाद अगली गैट इस बहर के लिए करते हैं अगली गैंट का सामने करेंगे वल्वाद हिदर नाइट नाइट जो की अभी तक 16 गैंटों मैं 11 बना कर खेल रही है अगली गैंट को लेकर जाते हुए गैद बाजी में आपर वो 119 रन हो गया है तीन बिकट के नुक्सान पे अभी तक 119 रन बना लिए टीम इंगलेंड बुमेन ने तीन बिकट के नुक्सान पे 23 ओवर चल रहा है 22 संदा तीन ओवर की सबापती के बाद 119 पर 3 रोमान चेक मुकाबला और एक 25 मुकाबला मैं देखने को बिल रहा है इस इस वार इस गैन को केला है साइवर एक रन बना कर केल रही है साइवर ने 33 पर पहुंच गए है दो रन पूरे कर लिए है जी नहीं यहां पर दिखा जा तो बाइट प्लस सिंगल आ जाएगा लेक साइट पर गेंदी अमपार का सारा बाइट बॉल का आता हुआ और गेंद चली गई वहाँ पर सी दबल लिवास को दो रन लेने का मौका इसी के साथ ही दोस्तों नो बॉल फ्री हिट का मौका है जी हां नो बॉल दे दी अमपार ने नो बॉल प्लस सिंगल और उसके साथ ही फ्री हिट का तोफा मिला है टीम के लिए तो ये फ्री हिट का मौका क्या फायदा ले पाएंगे कि फ्री हिट में बड़ा सोट लगाने का फ्यास जरूर की अदाएगा कफ्तान हैदर नाइट के दोरा इंग्लेंड की कफ्तान नाइट जो की 17 गैनों में 12 रन बना कर खेल रही हैं 121 पर 3 हैं इंग्लेंड का शकूर 22.93 अबर की समाप्ती की समाप्ती हो गई है तो देखते हैं कि क्या आप विकिड ले पाएंगे और किस तरीके से मैच को लेकर जाएंगे ये दिखने वाली बात होगी फिरहाल अगली गैनों सोबर की चौती गैन सकीरा शेलमा लेकर जा रही हैं सामना करेंगे बल्ले बास नाइट 17 गैनों मैं इस बार बड़ा सोट लगाया जरूर था लेकिन 2 रन से जादा नहीं मिलेंगे और इन 2 रनों के साथ इंग्लेंड का स्कूर 123 रन तीन बिकेट उक्सान पे 22.4 ओवर की समापती के बाद फिलाल दोस्तों मैं आपको बदा दू कि एक बाप फिरसे नो बॉल ओह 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 अभी भी नो बॉल रहेगी दोस्तों मैं आपको बदा दू कि एक बाप फिरसे एक और नो बॉल दे दी है इस सोबर में दो नो बॉल आ गई हैं और लगातार नो बॉल आती हुई लगातार बैक टू बैक दो नो बॉल दे चुकी हैं अब स्ट्रीट का फादा एक फार फेसे लेने का मौका है हैदर नाइट के दोरा क्या इस वार फादा ले पाएंगी की नहीं फिर हिट का फादा ले पाने में कामया पहुपाती है की नहीं फिलाल अगली गैन्दोर की लेका तियार इस वार की चौ弇ण को लेकर तियार गैन्दबाज जा रहे हैं अगली गैन का सामने करेंगी बलवा जहांपा हैदर नाइट अठारा गेदो में चौधर अन्मना कर खेल रही है अगली गेंड का साव में करेंगी देखती कि क्या होने वाला है फिलाल गेंड बाजी में सकीरा शिल्मान थोड़ी महंगी सावे तो तोई चौथी गेंड को लेकर जा रहे हैं अगली गेंड हैदर नाइट की क्या एक बड़ा सौट लगा पाएंगी देखने वाली बात होगी इस वर की चौथी गेंड लेकर जाती हुई फिरी हिट का पूरा फाइदा लेकिन एक रन से जादा नहीं मिलेगा बड़ा प्रियास किया लेकिन प्रियास में नाकाम रही हिनलेबाद नाइट को सिंगल मिलेगा सिंगल के साथ इंग्लेइंड बोमेंड का स्कुर एक सो पचीस रन तीन विक्केट के दिख्टान पे बाइस दिसम्ला चार ओवर की समापती के बाद तो बाइस दसमलाओ चार ओबर की समापती के बाद स्कूर टीम इंगलेंड का 125 रन हो गया है तीन बिक्केट इंग्सान पर टॉट गीतने के बाद पहले आज गेन बाजी करने का जो फैसला लिया गया आज 20-20 बुमेंस के दोरा ये फैसला बहुत ही अच्छा और एक सांदर फैसला रहा है अगर हम बात करें इस मकाबले के अंदर फिलाल 25 में 23 में अबर के लाड एक सिंगलय और मिलेगा सिंगल सिंगल के साथ ही इस बार अची के एक अंदों से खेला है एक रिख के16 एंगियर वायिया अभी तक बावन गेंदों में अच्छी वल्लेवारी करती हुई नजर आ रहे हैं इस मकाबले के अंदर अगली गेंद सोट लगा पाएंगे सकीरा की आगली गेंद पर इस बार सिंगल चुराया है सिंगल के साथ ही साइबर पहुंच गए हैं चावालीस पे और मैंपर हैदर नाइट किल रहे हैं सोला पे 23 ओवर का खेल पूरा हो गया है 23 कि समापती के बाद 127 पर है तीन इंग्लेंड बुमेंड तो लाइक करिए दोस्तों 9 लाइक दूर हमारे 90 लाइक होने वाले हैं 100 लाइक तक हमें पहुंचा देजिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर आ 23 ओवर के समापती के बाद 127 पर तीन है इंग्लेंड बुमें का सादर बल्लेबाजी इस मैच में देखने को मिल रहे हैं इस मकावले के अंदर खबाल की बल्लेबाजी देखने को बल रहे हैं लेकिन 23 ओवर की समापती हो चुकी है और 23 ओवर की समापती के बाद 127 स्कोर टीम इंग्लेंड बुमेन का तीन विकिट के नुक्षान पे फिलाल वन्डे मैच के ला जा रहा है अभी लगवख 27 ओवर का खेल बाकी है इस निक्स में 23 ओवर का खेल पूरा हो चुका है पचास ओवर होने हैं तो 27 ओवर का खेल अभी बाकी है इस मकाबले में 127 पर 3 हैं इंग्लेंड का स्कोर तीन विकिट के नुक्षान पे तो जीतने के बाद पहले आज के मुकाबले में गिंद बाजी करने का फैसला लिया गया मैस्टरीज बुमेंस के दोरा और एक फैसला भी तक देखा जाए तो सही और एक सांदर साबित होता हुआ नजर आ रह इंग्सान पे इस वर की अगली गैन अच्छी गैन थी इस बार एक रन लेने का मौका ता लेकर रन नहीं लिया गया आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए वीडियो को लाइक करिए गायार, लाइक करना, सब्सक्राइब करना यह बनता है, अगली गेंद पर फिलाल कोई रन नहीं आता हुआ, इस ओवर की दूसरी गेंद को लेकर ते यार, फिर से गेंद बाजी में देखा जाए तो आलिया जा रही है, और आलिया ने अगर बात कर तो अपर अपनी गेंद बाजी में पहला ओवर लेकर आई हैं और ये टीम का 24 मावर लेकर आई हैं अगली गेंद लेकर तेयार फिर से आली आ जाती हुए इस सवर की दूसरी गेंद बड़िया गेंद थी इस बार लेकिन रन नहीं मिलेगा लगातार इसको रुकावा टीम इं बाज वेसल जा रहे हैं सामय करेंगे हैं नाइट नाइट ने अभी तक 22 गेंदों में 16 रन बना लिये हैं जा दोस्तो 22 गेंदों में नाइट ने 16 रनों की पारी अभी तक खेली हैं और वहीं पर साइवर अपने 50 से सिर्फ 6 रन दूर हैं तीसी गेंद लेकर तेयार के फेल नाइट आउट इंग्लेंड ने अपना चौथा विकेट गवा दिया है 127 पे जी हां दोस्तों 277 के सकोर पे इंग्लेंड अपना 4 विकेट गवाती हुई इंग्लेंड की टीम अप परेसानी में जा रही है क्योंकि लगातार विकेट इंग्लेंड की टीम गवाद थी हुई 127 पे चौथा विकेट गवाद ये इंग्लेंड ने हैदर नाइट भी आउट हो गई है देखें अभी इस तरीके से आउट होंगे तो डाइसरन बनाना तो मुस्कल हो जाएगा लेकिन जिस तरीके से रनों की गती लगातर बड़ी थी उसको देखते हुए अब विकेट गिरा है तो ये खरवर अच्छी नहीं है 23.93 वर की समापती के बाद 127 पे चार है स्कोर इंग्लेंड का एक कमाल का प्रसेशन इस मुकाबले में और एक कमाल की फ़हुमिस इस मुकाबले में हमें देखने को मिल रहे हैं दोस्तों लाइक का बटन दबा दीजियार आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं चैनल को सस्क्राइब नहीं कर रहे हैं प्लीज सस्क्राइब देखने चैनल और फ्लीज लाइक दा वीडियो और फ्लीज सस्क्राइब देखने चैनल कि आइवह से 16 लाइक हमारे55 होने में तो जली-जली लाइक को عنा को सबस्क्राइब करें अभी मुकाबले की बात करें दोस्तों मुकाबला रो रोमान्चेख मुकाबला में देखने को मिलता हुआ नजरे रहा है और देखने के सब्सकों प्रोट में बन स大 मखराइगा तेनियल निकोला वाट किस तरीके से बल्ले बाजी करती है देखने बाले बात होंगे फिलाल इस और की चौथी गेंड और इस बार कोई रहने ने का मौका नहीं है तेज़ दसम्दा चार ओवर की समापती के बाद 127 पे चार है स्कूर टीम इंगलेंड मुमेंट का तो लाइक करिएगा यार आप लोगों से बतर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा फिलाल सी के साथ ही पांच मेंगेंड को ले करती है और गेंड बात जाती हुए यहां पर सामना करेंगे बल्ले बास अंटालिक डैनियल टी निकोला वाट जो की ए बल्ले से किनारा लगा है अगर बल्ले से किनारा लगा तो नोट आउट सही फैसला है अंपार का लेग बाई का सिंगल है तो इसका मतलब है करीबी मामला हो सकता था लेकिन बहुत करीबी मामला रज़रा सकता था लेग बाई के सिंगल के साथ ही इसको टीम 128 पे चार इंग बुमेंस का अगली गेंस के लिए करते हैं आखरी गेंद को लेकर जा रहे हैं गेंद बास फिर से आदा पर दिखजा दियान अली ने सामना करेंगी बलेबाज निताली शाइवर अपने छे रंदूर हैं 50 से 52 गेंदों में 54 की पारी चार चोके समावजाजी से बलेबाजी करत ठीवी नज़ा रही हैं और देखते हैं किस तरीके से मैच को लेकर जाएंगी फिल्हाल किस तरीके से मकावला आँगे जाने वादा है अगली गेंद सुर्की लेकर तेया अर्गेंद बास फिर से आप अगली गेंद को लेकर जाएंगी सामना करेंगी निताली शाइवर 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 ने पर हैं बावन गेंदों में कमाल की बल्ले बाजी कर रही हैं कमाल के ब्रतसंद देखने को मिल रहा है इस मुगाबले के अंदर और शाइवर की बात करें तो इस निताली शाइवर ने चावाले सिर्णों की अभी तक पारी खेली है बावन गेंदों में अगली गेंद पर कोई सोबर का खेल पूरा हो चुका है 128 पर 4 है स्कोरिंग्लेंड बुमेंस का 24 सोबर की समापती के बाद 24 सोबर का खेल बाकी 26 सोबर का खेल भी बाकी है सो मैच में 128 पर 4 है स्कोरिंग्लेंड बुमेंस का 24 सोबर का हमारे ओने वाले हैं चैनल को सब्सक्राइब करने नहीं आ रहा है आप सभी का धनवाद देना चाहूंगा जली जली चैनल को सब्सक्राइब करते रहें फिलाल अब यहां से देखा जाए 25 मोबर की शुरुआत हो चुकी है 25 मोबर की पहली गैंट पर एक सिंगल और मिलेगा सिंग्ल के साथ ही इंग्लेंड का स्कोर होगा इंग्लेंड बुमेंड का 128 रन चार विकेट के नुक्षान पर बाइड बॉल का सारा आता हुआ अगली गैंट पर और बाइड बॉल के साथ ही स्कोर होगा टीम इंग्लेंड बुमेंड का 139 रन चार विकेट के नुक्षान प तो फिलाल इंग्लेंड बुमेंज 169 पे चार अगली गेंड को रिकर्ट जा रहे हैं सामने करेंगा अपन निकोला के लिद निकोला वाड निकोला वाड डेस गेंड को ड्राइब कर दिया गेंड के एक्स्ट कवर के तरह पे एक रन और मिलेगा एक रन के साथ ही स्कोर होगा इंग्लेंड बुमेंड का 130 रन चार बिकेट के नफसान पे 24 दसंबला दो वर के बाद फिलाल बॉलिया मुकावल देखने को मिल रहा है इस मैच में अजया कर दिया किस्ट फिला के लिया कर दो है अचीजा है प्रश्ड़ल गयाँ झाल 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 झाल